Hello everyone and welcome back to Competition Community. आप सभी का एक बार फिर से Competition Community के यूट्यूब कोर्स में बहुत बहुत स्वागत है। आप लोग देख रहे हैं SSC, cgl and CHSL का यूट्यूब कोर्स, जिसमें कि आज हम डिस्कस करने वाले हैं Profit And Loss Part - 2, लाभ और हानि भाग दो। जैसे कि मैंने आपको पार्ट 1 के एंडिंग में बताया था कि यहां से मैं अब केवल क्वेश्चंस लूंगा, हालांकि कॉन्सेप्ट सारी चीजें रहेंगी, लेकिन एकदम basic level की बातें जो मैंने पार्ट 1 में बताया वो यहां पे कवर नहीं होगा। तो अगर आप इस वीडियो को एकदम basic level से देख रहे हैं तो पहले पार्ट 1 जरूर देख लें। और जैसे कि मैंने आपको ये बात कही थी कि जहां से हमने क्वेश्चंस को रोका है वहीं से हम चालू करेंगे, तो जहां तक हमारे क्वेश्चन सॉल्व हो गए थे उसके नेक्स्ट क्वेश्चन से मैं यहां पर इस वीडियो में चालू करूंगा। ठीक है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, क्योंकि यहां पर फ्री ऑफ कॉस्ट आपका बेस्ट प्रिपरेशन चल रहा है SSC, cgl का और CHSL का, जिसमें आपको Monday to Friday daily basis पे दो लेक्चर्स प्रोवाइड हो रहे हैं। मॉर्निंग वाले शिफ्ट पर यानी कि 12 बजे रीजनिंग और maths में से एक लेक्चर आपको आ रहा है, और शाम वाले शिफ्ट में 5 बजे इवनिंग में आपको इंग्लिश और साथ ही साथ जीएस में से एक लेक्चर आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है, जो कि कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो जरूर आप इस चीज का फायदा उठाइए। और यही नहीं, अगर नोटिफिकेशंस नहीं भी मिल रहा है तो आप यहां पर आके चेक कर सकते हैं। 12 बजे और इवनिंग के 5 बजे आपको दो लेक्चर्स प्रोवाइड हो रहे हैं डेली बेसिस पे। चलिए अब मैं स्टार्ट करता हूं इस वीडियो को, और वहीं से स्टार्ट करेंगे, यानी कि सवाल नंबर 21 से स्टार्ट करेंगे, 20 तक का सवाल आपका ऑलरेडी कवर्ड था। तो देखिए यहां दिया हुआ पहला सवाल, a person sells a watch at a profit of sixteen two by three percentage. Had he bought it for 10% more and sold it for 100 rupees more, he would have still gained eight one by three percent. Then find the cost price of the watch. तो देखिए यहां क्या दिया हुआ है कि एक व्यक्ति ने सोलह दो बटे तीन प्रतिशत के लाभ पर एक घड़ी को बेचा। अगर उसने 10% ज्यादा पर खरीदा और इसे 100 रुपए ज्यादा में बेचा होता तभी भी उसे कितने का प्रॉफिट होता, तो आठ एक बटे तीन प्रतिशत का फायदा होता। तो आपको बताना है कि घड़ी की लागत मूल्य क्या है, ये हमें यहां पर बताना है। तो चलिए आइए इसको सॉल्व करेंगे। सबसे पहली बात आपको बोला जा रहा है सोलह दो बटे तीन प्रतिशत का प्रॉफिट। सिक्सटीन टू बाई थ्री का मतलब क्या होता है, आपका जवाब होगा वन बाई सिक्स होता है, यानी कि सीपी और एसपी का जो रेशियो है, सीपी अनुपात एसपी जो है वो क्या होगा, 6 का आपने खरीदा और 1 की लाभ हो गई, मतलब कि आपका जो क्रय विक्रय मूल्य होगा वो कहीं ना कहीं आपका 7 हो जाएगा, 6 में 1 बढ़ाकर 7। इसके बाद बोल रहा है had he bought for 10% more, यानी 10% ज्यादा पर यदि इसे खरीदा होता। अब देखिए 10% बढ़ाने का मतलब होता है 1/10। 1/10 यदि है मतलब प्रारंभिक मूल्य कहीं ना कहीं 10 होगा, लेकिन प्रारंभिक मूल्य यहाँ पे 6 है, तो कहीं ना कहीं 10 का फैक्टर लाने के लिए, 10 का फैक्टर लाने के लिए मैं इसको 60 बना देता हूं और इसको 70 बना देता हूं, ताकि हमारा कैलकुलेशन कहीं ना कहीं आसान रहे। अब इसका 1/10 बढ़ाने का मतलब 1/10 यानी 10% से इसे बढ़ाना है, तो कहीं ना कहीं 1/10 से बढ़ाना है किसका, तो 60 का मतलब कहीं ना कहीं मुझे इसे 6 से बढ़ाना है। तो अगर ये बोल रहा है कि यदि 10% ज्यादा पे खरीदा होता, यानी कि 10% मोर पर खरीदा जाता, पहले का दाम 60 था, 10% बढ़ाओगे तो 6 यूनिट बढ़ेगा, तो ये 66 हो जाएगा। क्लियर?
अब यहां से बोल रहा है कि इसका गेन जो होगा वो eight one by three percent का होगा, और eight one by three percentage का मतलब आप सब जानते हैं ये होता है one by twelve, one by twelve का प्रॉफिट, यानी इसमें वन बाय ट्वेल्व का प्रॉफिट यदि हम यहां से बढ़ाएंगे तो इसका एक बटे बारह कितना हुआ, एक बटे बारह किसका, तो सिक्सटी सिक्स का, आपका जवाब होगा फाइव पॉइंट फाइव, यानी कि इतने का लाभ हो रहा है। अगर इतने का लाभ हो रहा है तो इसमें मैं फाइव पॉइंट फाइव बढ़ाऊंगा तो कहीं ना कहीं सेवेंटी वन पॉइंट फाइव का प्रॉफिट होगा। क्लियर? मतलब यदि हम देखें कि इन दोनों में डिफरेंस कितने का हुआ तो कहीं ना कहीं हमने सेलिंग प्राइस को डेढ़ यूनिट बढ़ाया, वन पॉइंट फाइव यूनिट बढ़ाया, और सवाल में बोल रहा है कि हमने इसको बेचा सौ रुपए ज्यादा पर, ठीक है, हंड्रेड रुपीज ज्यादा पर बेचा। तो इस चीज का ध्यान रखिए कि यहां सत्तर में हमने सौ रुपया जोड़ा है और यहां पर हमारे हिसाब से सत्तर में कहीं ना कहीं हमने डेढ़ यूनिट जोड़ा है। तो ये जो डेढ़ यूनिट है इसका वैल्यू कितना दिया, तो सौ रुपया दिया। आपसे क्या पूछ रहा है उसके ऊपर ध्यान दीजिए, आपको निकालना है घड़ी का लागत मूल्य क्या है, लागत मूल्य है साठ, तो अगर डेढ़ बराबर सौ है तो साठ बराबर कितना होगा, सिक्सटी का मान आपसे पूछ रहा है क्योंकि लागत मूल्य आपसे पूछ रहा था जो कि है कॉस्ट प्राइस सिक्सटी यूनिट, ठीक है। तो इसका वैल्यू हो जाएगा सौ बटा वन पॉइंट फाइव मल्टीप्लाइड बाय आपको सिक्सटी करना है। तो ये किस, कितना गुना है इसका, कहीं ना कहीं चालीस गुना है, चालीस से मल्टीप्लाई करोगे तो यहां पर चार हजार रुपया आ जाएगा। फोर थाउजेंड रुपीज में आपको ये खरीदा होगा आपने इसको। क्लियर? पहला सवाल। चलिए, यानी कि इक्कीसवें नंबर का सवाल है शीट का, जिसमें से इस वीडियो का ये पहला सवाल है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहां से सेकंड क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर। A man sells goods at ten percent profit, had he purchased it for six hundred rupees less and sold it for two hundred ten less, he would still have made ten percent more profit. Find the initial cost price. यानी कि देखिए एक व्यक्ति जो है यहां पर क्या हो रहा है, दस प्रतिशत के लाभ पर किसी वस्तु को बेचता है। यदि वह इसे छह सौ रुपए कम पर खरीद कर दो सौ दस रुपए कम पर बेचता तो यहां पर उसे दस प्रतिशत अधिक का लाभ होता। बताना है प्रारंभिक क्रय मूल्य क्या है। देखिए अब यहां से सवाल जो है थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन फिर भी आपको ये आसानी से सॉल्व हो सकता है, जैसे कि मैंने जो स्टेप्स बताया उसी स्टेप्स के तहत यदि आप उसको सॉल्व करें तो। चलिए समझते हैं दस परसेंट प्रॉफिट का मतलब क्या हुआ। सबसे पहले तो दस परसेंट प्रॉफिट का मतलब हमें समझना है। दस प्रतिशत प्रॉफिट का मतलब होता है एक बटा दस, वन बाय टेन, यानी कि सीपी और एसपी का जो रेशियो है, सीपी अनुपात एसपी जो है, अगर ये दस है तो इसको एक यूनिट बढ़ाओगे तो कहीं ना कहीं कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। क्लियर? अब इसमें हमने परचेस जो किया था वो छह सौ रुपया कम पर किया था। छह सौ रुपया कम पर मतलब दस माइनस ऑफ छह सौ रुपया। तो ये मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि जब भी आप यहां पर कुछ वैल्यूज ले रहे हैं और ये रुपया ले रहे हैं, इस वैल्यूज और रुपया को प्लस माइनस नहीं किया जा सकता। तो मैंने यहां दस, इसको अलग है ये बताने के लिए सामने इसके छह सौ रुपए लिखा हुआ है, और यहां पर जो दिया हुआ है ग्यारह रुपए में हमने कितना कम किया तो एक सौ दस रुपए कम पर बेचा, मतलब ग्यारह माइनस दो सौ दस, सॉरी दो सौ दस रुपए कम पर बेचा।
ठीक है, तो हमें यहां पर दस रुपए जा-, दस परसेंट ज्यादा का प्रॉफिट होता है। मतलब यहां पे कहीं ना कहीं हमें, हमें कितने का प्रॉफिट हो रहा है, तो यहां पर हमें बीस परसेंटेज का प्रॉफिट हो रहा है। और बीस परसेंटेज का प्रॉफिट का मतलब ये सौ है तो इसका अनुपात एक सौ बीस होगा। मतलब जो अनुपात यहां पर सौ और एक सौ बीस का है वही अनुपात यहां दस माइनस छह सौ और ग्यारह माइनस दो सौ दस का होगा। समझ में आया यहां पे बीस परसेंट प्रॉफिट क्यों हो रहा है? क्योंकि दस प्रतिशत अधिक लाभ पर बोल, बोला है। पहले दस प्रतिशत लाभ था, अब दस प्रतिशत और लाभ हो रहा है, यानी कुल बीस प्रतिशत का लाभ होगा। अब अगर ये सौ और एक सौ बीस, बीस प्रतिशत का प्रॉफिट दर जाती है तो कहीं ना कहीं इसमें भी बीस परसेंट का प्रॉफिट है, तो ये अनुपात और ये अनुपात बराबर होंगे, यानी ये समानुपात में होंगे। तो यहां से यदि ये समानुपात में है तो मैं इसको समानुपात में इक्वल कर देता हूं दोनों को, ठीक है। तो बर-, बटे बटे करके इसको समानुपात हम बना देते हैं। अब यदि इसको सॉल्व करें तो कहीं ना कहीं ये पांच बार कटेगा और कहीं ना कहीं ये छह बार कटेगा। इस छह को मैं यहां पर ले आऊं तो क्या मिलेगा हमें, यहां पर इसका आंसर मिल जाएगा कि दस यूनिट का वैल्यू क्या है, क्योंकि हमें कहीं ना कहीं क्या ज्ञात करना है, हमें ज्ञात करना है क्रय मूल्य। तो दस यूनिट ही तो क्रय मूल्य है, मतलब इस पूरे इक्वेशन में आपको दस यूनिट का मान निकालना है। छह को यदि मैं ऊपर लेकर आऊं तो ये साठ दस से मल्टीप्लाई होगा तो साठ बन जाएगा, साठ माइनस ये रुपया छत्तीस सौ में हो जाएगा, ठीक है, थर्टी सिक्स हंड्रेड, साठ माइनस थर्टी सिक्स हंड्रेड रुपया बराबर किसके है, तो ये पांच उधर जाएगा तो बन जाएगा पचपन माइनस रुपीज में कितना आ जाएगा, तो यहां पर पांच से मल्टीप्लाई करने पर पचास और आगे कुछ और वैल्यूज आ जाएंगे एक हजार पचास, एक हजार पचास, ठीक है, एक हजार पचास रुपया, ठीक। यहां तक समझ में आ गई बातें। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं। अगर मैं इसको यहां से इस तरफ लेकर आऊं तो कहीं ना कहीं पांच यूनिट आ रहा है, और पांच यूनिट क्योंकि पचपन को अगर माइनस करेंगे साठ से पांच यूनिट आएगा, इस छत्तीस सौ को दूसरे तरफ ले जाए तो कहीं ना कहीं छत्तीस सौ माइनस का ये वाला वैल्यू आएगा, यानी दस, एक हजार पचास वैल्यू आएगा। अब इन दोनों को माइनस करने पर कितना आ रहा है, यहाँ पे पचास आएगा, फिर पैंतीस में से दस गया तो बचा पच्चीस, ठीक है। तो अगर पांच यूनिट का वैल्यू इतना है तो हमसे तो दस यूनिट का वैल्यू पूछ रहा था, मतलब इसमें गुणा दो करना, इसमें गुणा दो करने का मतलब इसमें भी गुणा दो करना, तो इसका वैल्यू जो आएगा वो आएगा फाइव वन, ठीक है, फाइव वन डबल जीरो, यानी कि पांच हजार एक सौ रुपए में हमने इसको खरीदा था। दस यूनिट का मान जो है कहीं ना कहीं यही है, तो इसका जो उत्तर होगा वो कहीं ना कहीं बी सवाल का उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? चलिए आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आया होगा। दस यूनिट का मान हमें निकालना था तो दस यूनिट का मान कहीं ना कहीं यहां पर फिफ्टी वन हंड्रेड आ रहा है। हमने कुछ किया नहीं, बस रेशियो बैलेंस किया है। दस अनुपात ग्यारह यानी दस परसेंट का प्रॉफिट, इसमें छह सौ रुपया कम, इसमें दो सौ दस रुपया कम, उस वक्त आपको बीस परसेंट का प्रॉफिट है, मतलब ये दोनों का अनुपात सौ और एक सौ बीस के बराबर होगा। इसको बस सॉल्व करिए तो कहीं ना कहीं दस यूनिट का वैल्यू डायरेक्ट आ रहा है दो, अ, पांच हजार एक सौ रुपया, तो यही आपका हो जाएगा प्रारंभिक क्रय मूल्य, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखेंगे इसके बाद। यहां से नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि a man bought a computer for rupees eighteen thousand and sold it for twenty percent profit on the selling price, then what is the selling price? एक व्यक्ति ने अठारह हजार रुपए पे कंप्यूटर खरीदा था और उसके विक्रय मूल्य पर 20% का लाभ हुआ, तो बेचने पर उसको क्या विक्रय मूल्य है ये आपको ज्ञात करना। देखिए कभी कहीं ना कहीं प्रॉफिट परसेंटेज या लॉस परसेंटेज हमेशा किस पर निकलता है, तो हमेशा हमेशा कॉस्ट प्राइस पर निकलता है, अनटिल एंड अनलेस तब तक इसको हम कॉस्ट प्राइस पे लेंगे जब तक के सवाल पर नहीं दिया गया कि 20% profit of the selling price. मतलब अब यहां पर ये जो 20% प्रॉफिट मिल रहा है वो किस पर मिल रहा है, तो विक्रय मूल्य पर मिल रहा है। तो यहां से यदि आपको सीपी और एसपी का रेशियो कोई निकालने को कहे तो ये होगा कि यहां पर 20% का मतलब क्या होता है, तो 20% का मतलब होता है एक बटा पांच, ट्वेंटी परसेंटेज का मतलब होता है एक बटा पांच। मतलब हम अब इस प्रारंभिक मूल्य को सेलिंग प्राइस मानेंगे और इसका एक यूनिट यानी कि पांच आपका विक्रय मूल्य है और एक यूनिट का लाभ हो रहा है, लाभ होने का मतलब ये चार यूनिट हो जाएगा। बात समझ में आई? अरे भाई ये तो हमने लास्ट क्लास में कवर किया था कि अगर यहां से कॉस्ट प्राइस एक्स है, इसमें कहीं ना कहीं आपने प्रॉफिट को जोड़ा है और प्रॉफिट को जोड़ने के बाद आपका सेलिंग प्राइस आया जो कि है पांच, और अगर पांच यूनिट प्रॉफिट है तो आप, अ, सेलिंग प्राइस है तो आपको एक यूनिट का प्रॉफिट हो रहा है क्योंकि पांच का एक यूनिट जो है प्रॉफिट है और पांच क्या है, सेलिंग प्राइस है। मतलब एक्स में एक जोड़ने पर इतना बना होगा तो एक्स कहीं ना कहीं चार यूनिट हो जाएगा जो कि इसका क्या है, तो क्रय मूल्य है। क्लियर? मतलब क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात है चार अनुपात पांच। और सवाल में यही दिया है कि आपने इसको जो खरीदा था इसका दाम आपको दिया हुआ है अट्ठारह हजार रुपये, अट्ठारह हजार रुपए में आपने खरीदा है और आपसे पूछ रहा है कि इसका विक्रय मूल्य क्या होगा। तो चार बराबर इतना तो पांच बराबर कितना है बोलो, इसको डिवाइडेड बाय चार करना होगा, यह हो गया एक यूनिट का वैल्यू मल्टीप्लाइड बाय पांच करने से इसका उत्तर आ जाएगा कहीं ना कहीं। तो ज-, इसको सॉल्व करते हैं, चार से काटने पर यहाँ पे 45 आ रहा है और डबल जीरो मतलब कि कहीं ना कहीं बीस हजार और पच्चीस यानी कि बाईस हजार पांच सौ रुपया जो है ये कहीं ना कहीं इसका विक्रय मूल्य निकल के आ जाएगा। बी इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, चलिए आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आया होगा। देखिए अगर यहां पर ऐसा कह देता कि 20% का प्रॉफिट हो रहा है तो आप यहां पे पांच अनुपात छह लिखते और 20% इसका निकालकर यानी कि 3600 निकालकर 21,600 पर आप इसका आंसर कर लेते, लेकिन यहां पर ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है तो आप यहां पर बच भी जा रहे हैं क्योंकि कहीं ना कहीं आपका 21,600 ऑप्शन आ भी गया तो आपके पास कहीं ना कहीं आप चौकन्ना रहेंगे, अरे आंसर तो नहीं आ रहा, तब आप देखेंगे कि यहां पर 20% विक्रय मूल्य पर लिखा हुआ है। तो कहीं ना कहीं आपको इस चीज पे चौकन्ना रहना है कि परसेंटेज प्रॉफिट किसका दिया। अगर कोई यहां पर नहीं दिया है, केवल 20% बोल रहा है तो आप कॉस्ट प्राइस का लेंगे, लेकिन अगर ऐसा स्पेसिफिकली बता दिया कि विक्रय मूल्य का 20% तो आपको चौकन्ना रहना है, इसका 20% आपको लेकर सॉल्व करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। A shopkeeper promised to sell his goods at 10% profit and uses 20% less weight. Find the profit percent. एक दुकानदार अपनी वस्तुओं को 10% लाभ पर बेचने का वादा करता है, लेकिन लेकिन क्या करता है कि 20% कम तौलता है।
लाभ का प्रतिशत ज्ञात करिए। देखिए जब भी यहां पर तुलना होती है, यानी कि ये चीटिंग वाला जो है वेट के ऊपर आधारित प्रश्न, तो यहां पर आपको ध्यान रखना है कि यहां पर जो दुकानदार है जो इस चीज का लेन देन कर रहा है वो अपने कॉमन सेंस यूज करके कर रहा होगा, यानी कि अगर वो 20% कम वेट यूज कर रहा है तो कहीं ना कहीं उसको प्रॉफिटेबल होना चाहिए। तो इस चीज के लॉजिक के हिसाब से आपको यहां पे सवालों को सॉल्व करना है, ठीक है। तो मैं इसमें एक दो पैटर्न के सवाल लूंगा यहां पर, जिससे आपको समझ में आएगा इसके सवाल को हमें हैंडल कैसे करना है। जैसे कि पहली सवाल ये है, 10% लाभ पर बेचने का मतलब क्या है कि अगर उसने उसको 100 पे खरीदा तो वो यहां पर इसको 110 पर बेचेगा। ये तो सिंपल सी बात है। वो वादा कर रहा है कि भाई मैं तो इसे 10% प्रॉफिट पर बेच रहा हूं, यानी कि 100 पे खरीदेगा तो वहां पे टैग लगा के रखेगा 10% बढ़ाकर, यानी कि 110 रुपए पर इसको बेच रहा होगा। लेकिन ये यहां पर जब कम तौलता है, कम तौलने का मतलब क्या है, अगर 20% कम तौल रहा है तो यहां पर फायदा इसको बेचते समय होगा, यानी कि सामने वाला यहां से इससे 100 ग्राम लेने के लिए आया तो 100 ग्राम के तहत 20% कम करके 80 ग्राम का ही सामान देगा, तभी तो उसको फायदा होगा। तो जब भी कम तौलने वाला वेट, वेट के ऊपर सवाल आया तो ऐसे देखना है कि सामने वाला 100 ग्राम लेने के लिए खरीदने के लिए आएगा तो उसको वो कहीं ना कहीं 20 कम देगा। तो पैसे तो कम लगे, लेकिन यहां पर जो पैसे आ रहे हैं वो ज्यादा लगेंगे। यहां पर आपको पैसे किसके लगेंगे, 80 वाला, 80 परसेंटेज के ही पैसे लगेंगे, क्योंकि सामान तो कम जा रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं यहां पर पैसे ज्यादा आ रहे हैं, ठीक। अब इसको सॉल्व कैसे करना है, तो सिंपल सी बात है, इसको डायरेक्टली आपको वर्टिकली ऐसे मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। नीचे की ओर इसको गुणा कर देना है और वैल्यू लिख लेना है। और नीचे की ओर गुणा करने का मतलब 100 में 80 मल्टीप्लाई और कहीं ना कहीं 110 में 100 मल्टीप्लाई। तो पूरा मल्टीप्लाई करने के बाद कैंसिल करने से अच्छा है कि लेफ्ट साइड में जो कॉमन चीज है, राइट साइड में जो कॉमन चीज है उसको कट कर दे। जैसे ये 100 है, ये 100 है, ये दोनों कट जाएंगे, लेफ्ट साइड वाला और राइट साइड वाला। ये 8 का एक शून्य, 80 का एक शून्य और इसका शून्य कट जाएगा। मतलब आपने 8 रुपया पे खरीद कर इस वैल्यू को आपने 11 रुपया पर बेचा है। 8 पे खरीद के 11 पर बेचोगे तो कहीं ना कहीं लाभ होगा, लेकिन लाभ का परसेंटेज कैसे निकलता है, परसेंटेज प्रॉफिट, सिंपल सी बात है, एक्चुअल जो लाभ हो रहा है, यानी कि 8 पे खरीद के 11 पर बेचोगे तो कहीं ना कहीं आपको कितने का लाभ हुआ, 3 का लाभ हुआ। और ये 3 का लाभ किसमें हो रहा है, तो 8 में हो रहा है, मल्टीप्लाइड बाय 100। तीन बटे आठ का परसेंटेज वैल्यू होता है 37.5 या सैंतीस बटे आधा, सैंतीस सही आधे प्रतिशत, यानी कि एक बटा दो प्रतिशत, ठीक। B is the correct answer. आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा। 24 नंबर का सवाल क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक आध सवाल और मैं लेता हूं इसी में चीटिंग वाले सवाल के ऊपर आधारित। जैसे यहां दिया हुआ है dishonest shopkeeper makes a cheating of 40% at the time of buying the goods and 30% at the time of selling the goods. He promises to sell his goods at 25%, then find the profit percentage. देखिए एक बेईमान दुकानदार वस्तुओं को खरीदते समय 40% का बेईमानी करता है तथा वस्तु को बेचते समय 30% की बेईमानी करता है। यह वह अपने वस्तुओं को अगर 25% की हानि पर बेचने जाने का, बेचने का वादा कर रहा है, ठीक है, हानि होगी यहां पर छोटी की मात्रा होगी, ठीक है, बेचने का वायदा कर रहा है, तो आपको बताना है कि लाभ की प्रतिशत यहां पर क्या है। देखिए अब यहां पर दो तरीके से चीटिंग हो रही है, एक खरीदते वक्त भी चीटिंग कर रहा है और साथ में बेचते वक्त भी चीटिंग कर रहा है। आपको ध्यान ये देना है, चाहे ये डिसऑनेस्ट जो शॉपकीपर है खरीदते वक्त हो चाहे कि बेचते वक्त हो, दोनों के दोनों के रेफरेंस में उसको प्रॉफिट पहुंचनी चाहिए, यानी दुकानदार को प्रॉफिट पहुंचनी चाहिए। तो आपको समझना है कि जब ये खरीदने जा रहा है तो ये किस जगह खड़ा है और जब बेचने जा रहा है तो ये कहां पे है, ठीक है। तो देखिए इसको समझने की कोशिश करिए, अगर 40% का प्रॉफिट ये कमा रहा है, ठीक है, जब खरीदने जाता है तो देखिए सीपी और एसपी की जब मैं बात करूं, जब दुकानदार खरीदने जा रहा है तो वह खरीद रहा है, मतलब वो सेलिंग प्राइस वाले साइड पे है। बात समझी में आई? अगर दुकानदार खरीदने जा रहा है कोई चीज तो वो सौ रुपया मांगे, सौ रुपए का सामान मांगेगा, लेकिन क्योंकि वो बेचने वाले साइड पे है, यानी कि यहां पर अब उसको किराए नहीं, वो कहीं ना कहीं खरीदारी कर रहा है, तो उसको सौ के जगह पर चालीस परसेंट की चीटिंग करने का मतलब एक सौ चालीस लेकर आना, क्योंकि हमेशा वो डिसऑनेस्ट है तो उसको प्रॉफिट यहां पे मिलना चाहिए। दूसरी बात, वो तीस प्रतिशत का बेईमानी करता है कब? Selling of the goods. अब जब वो बेचने की जा, बारी जा रही है, मतलब वो जब बेचने जा रहा है तो वह यहां से कोई सामने से कोई खरीदने आ रहा है और ये खरीदने वाला व्यक्ति सौ का सामान मांगेगा और जब वो तीस प्रतिशत का चीटिंग कर रहा है, बेईमानी कर रहा है, तो यहां पर वो सत्तर का सामान देगा, तीस प्रतिशत कम करके। क्लियर है, समझ में आ गया? खरीदते वक्त आप सौ में यहां पर चालीस परसेंट बढ़ाते हैं चीटिंग वाले केस में, और बेचते वक्त कहीं ना कहीं यहां से सामने वाला कोई आया बेचने, मतलब कि खरीदने के लिए आ रहा है और वो बेच रहा है, तो सौ की जगह पर आप सत्तर का यहां पर सामान देंगे, तीस प्रतिशत कम करके। इतना समझ में आ गया। अब साथ ही साथ वो ये भी बोल रहा है कि वो बोल रहा है कि मैं तो भाई पच्चीस परसेंट के नुकसान में बेच रहा हूं। पच्चीस परसेंट का नुकसान का मतलब क्या होता है? ट्वेंटी फाइव परसेंटेज का फ्रैक्शन वैल्यू होता है एक बटा चार, मतलब चार अनुपात तीन में वो सामान को बेचने का वायदा कर रहा है। क्योंकि अगर पच्चीस परसेंट का नुकसान कहीं ना कहीं दिया हुआ है तो पच्चीस परसेंट का लॉस का मतलब क्या हुआ कि चार क्रय मूल्य, एक का नुकसान हो रहा है, तो चार अनुपात तीन कहीं ना कहीं आपका वैल्यू आएगा। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं। अब मैंने आपको सिंपल सी बात बताई, वर्टिकली मल्टीप्लाई करिए, लेकिन वर्टिकली मल्टीप्लाई करने के पहले आप इसको कैंसिल तो डायरेक्टली कर ही सकते हैं ना। तो अगर यहां पर दो सौ और सौ दिख रहा है लेफ्ट राइट में तो दोनों कट जाएंगे, ठीक है। एक सत्तर दिख रहा है तो इस सत्तर का दो गुना ये होता है, क्लियर, और इस दो का डबल होता है ये चार, मतलब कहीं ना कहीं दो अनुपात तीन, यानी कोई वस्तु को हम दो रुपया में खरीद कर तीन रुपया में बेचेंगे तो क्या होगा, प्रॉफिट होगी। कितने की लाभ हो रही है ये भी देख लेते हैं। लाभ हो रही है भाई एक का, दो रुपए में जब खरीद कर आप तीन में बेचोगे तो आपको यहां पर कहीं ना कहीं एक का लाभ हो रहा है। और प्रतिशत प्रॉफिट की जब बात होती है तो एक डिवाइडेड बाय क्रय मूल्य दो है, मल्टीप्लाइड बाय सौ करोगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पर फिफ्टी परसेंटेज का प्रॉफिट हो रहा है, पचास प्रतिशत का लाभ हो रहा है। बात समझ में आ गई? तो यहाँ से ए जो है सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर? यहाँ तक सारी बातें समझ में आ गई। चलिए आशा करता हूं ये पच्चीस नंबर का सवाल आपको समझ में आया होगा और चीटिंग वाले केस में कैसे हमें सॉल्व करना है सवालों को ये आपको समझ में आया होगा। खरीदे वाले केस में कैसे क्या करना है और जब बेचने जा रहा है तब क्या करना है, क्योंकि वो बेईमान है तो वो अपने फायदे के बारे में सोचेगा, यानी जब भी वो खरीदने और बेचने जा रहा है तो उसके फायदे के बारे में सोचते हुए आपको ये चीजें फ्रेम करनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट पैटर्न ऑफ सवाल है, ठीक है, इसको समझिए। यहाँ पर Sushma bought six tables and twelve chairs for rupees twelve thousand. She sold the tables at a profit of fifteen percentage and chairs at a loss of ten percentage. If her total gain is three hundred rupees then what is the total cost of the tables. यानी कि सुषमा ने क्या किया, बारह हजार रुपए में छह मेज खरीदे और बारह कुर्सियां खरीदे। साथ ही साथ बोला गया कि मेजों में उसे पंद्रह प्रतिशत का लाभ होता है और कुर्सियों में उसे दस प्रतिशत की हानि होती है। तो उसे कुल अगर तीन सौ रुपए का लाभ हुआ तो इस मेज में कुल लागत क्या है। देखिए यहां पर इस सवाल को दो तरीके से सॉल्व किया जा सकता है। एक एलिगेशन है, एलिगेशन से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, बट उससे ज्यादा बेहतर तरीका है कि आप यहां पर डिविएशन लगाएं। तो मैं अभी आपको इसको डिविएशन से सॉल्व करके बताता हूं, ठीक है। देखिए सपोज करिए कि उसका सिक्स टेबल्स का जो दाम है वो सिक्सटी है और बारह टेबल का जो बारह चेयर का जो दाम है वो बारह सी है, मतलब एक एक टेबल का दाम टी है और एक एक चेयर का दाम सी है, तो छह टी प्लस बारह सी जो होगा इसका टोटल दाम जो है वो बारह हजार रुपया का है। कितना है? तो बारह हजार रुपया का है। अब यहां से बोल रहा है कि टेबल को हम बेचते हैं पंद्रह परसेंट के प्रॉफिट पर। टेबल को हम क्या करते हैं भाई, टेबल को हम बेच रहे हैं पंद्रह परसेंट के प्रॉफिट पर, फिफ्टीन परसेंटेज के प्रॉफिट पर बेच रहे हैं, ठीक, यानी प्लस वैल्यू पे। और साथ ही साथ हम जो चेयर को बेच रहे हैं उसको दस परसेंट के लॉस पर बेच रहे हैं, मतलब इसका दस परसेंट माइनस करने पर, मतलब समझिए आप यहां पर पूरी कहानी, इसके पंद्रह परसेंट का वैल्यू और इसके दस परसेंट के वैल्यू को, इसको प्लस करेंगे, इसको माइनस करेंगे, और जैसा ही हम इतना कर लेते हैं तो टोटल जो गेन हो रहा है, इसका जो टोटल वैल्यू है वो कितना है, तीन सौ है। ये क्या है, ओवरऑल प्रॉफिट है। जब प्रॉफिट की बात होती है तो यहां पर आपको पंद्रह परसेंट लेना है, यहां पे दस परसेंट लेना है, इसको माइनस करेंगे क्योंकि लॉस है, ठीक, और ये दोनों का जो डिफरेंस आएगा वो तीन सौ रुपया का आएगा, ठीक। ये हमें यहां पर करना है। तो ओवरऑल हमें जो गेन हो रहा था इतना था। अब निकालना क्या है, कॉस्ट ऑफ द टेबल्स, यानी टोटल कॉस्ट, यानी मेजों का, यानी कि कुल छह टेबलों का दाम हमें चाहिए, ठीक। अब देखिए मैं यहां पर आपको सिंपल तरीके से डिविएशन लगाते हुए इसको सॉल्व करने की कैसे करना है वो बताता हूं। देखिए हम यहां पर क्या करेंगे, हम यहां पर इसको अगर दस परसेंट का हानि हो रहा है, मैं मानूंगा कि यहां भी यदि दस परसेंटेज का हानि होता यहां भी यदि दस परसेंटेज का हानि होता तो ओवरऑल कहीं ना कहीं हमें यहां पर बारह सौ रुपया का नुकसान होना, होना चाहिए था कहीं ना कहीं, क्योंकि दस परसेंटेज का मतलब क्या होता है, तो दस परसेंटेज का मतलब होता है एक बटा दस। मैं ये कह रहा हूं कि यहां अगर दस परसेंटेज की हानि हुई, यहां भी अगर दस परसेंटेज की हानि होती तो कहीं ना कहीं हमें बारह सौ रुपए का नुकसान होना चाहिए था ओवरऑल में, क्योंकि पूरे के पूरे में हमें फिर दस परसेंटेज की हानि हो रही है, जो कि यहां पर इसका बारह सौ का नुकसान देगा। क्लियर? देखिए अब यहां से हम ये समझेंगे कि एक्चुअली इसमें और प्लस हुआ कितना, पंद्रह सौ रुपया प्लस हुआ तभी जाके तो ओवरऑल हम तीन सौ पे पहुंचे। ये पंद्रह सौ रुपए एक्स्ट्रा हुआ तभी जाके हम यहाँ पे तीन सौ के लाभ पे हुए, क्योंकि ऑलरेडी आप बारह सौ के नुकसान पे हैं इस दस परसेंट और दस परसेंट वाले केस में, लेकिन एक्चुअली आपको ओवरऑल पंद्रह परसेंट पंद्रह सौ रुपए ज्यादा मिल रहा है तभी जाके आप इसमें तीन सौ का लाभ कमा रहे हैं। अब आपको ध्यान देना है कि पंद्रह सौ एक्स्ट्रा मिला तो क्यों मिला, क्योंकि यहां पर आपको दस परसेंटेज का लॉस ना होकर पच्चीस परसेंटेज का प्रॉफिट हो रहा है। यानी हमने यहां पे जो दस परसेंट कम किया वो कहीं ना कहीं गलत है, इसको आपको पच्चीस परसेंट और जोड़ना पड़ेगा इसका वैल्यू, तब जाके पच्चीस परसेंट माइनस दस परसेंट करने पर नेट आपको यहां पर क्या मिलेगा, तो ये नेट आपको यहां पर पंद्रह मिलेगा, पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट मिलेगा। मतलब कहीं ना कहीं इसका जो पच्चीस परसेंट है, यानी छह टेबल का पच्चीस परसेंट वैल्यू जो है वो इसके बराबर है। किसके बराबर, तो यहां पर पंद्रह सौ के बराबर। और अगर पच्चीस परसेंट इसके बराबर है, मतलब छह टेबल का एक चौथाई दाम, छह टेबल का एक चौथाई दाम, यानी कि समझिए छह टेबल का एक चौथाई दाम यानी कि पच्चीस परसेंटेज वैल्यू जो है वो इतने के बराबर है, एक चौथाई दाम है, सॉरी वन फोर्थ, क्योंकि ट्वेंटी फाइव परसेंट का मतलब एक चौथाई दाम होता है, इसके बराबर है पंद्रह सौ। तो छह टेबल का पूरा का तो पूरा दाम कितना हो जाएगा, इस पांच चार को उठा के ऊपर ले जाइए तो छह हजार रुपया हो जाएगा। ये है आपके छह टेबल का दाम, तो बी है कहीं ना कहीं इस सवाल का उत्तर। क्लियर, समझ में आ गई बात यहां पर कैसे हमें इसको सॉल्व करना है। चलिए अब मैं यहां से आपको बताता हूं कि अगर आप एलिगेशन से भी सीखना चाहते हैं तो एलिगेशन से भी आप सीख कर रख सकते हैं इसको, ठीक है, वो भी मैं आपको बता देता हूं। ओवरऑल आपको यहां पर तीन सौ रुपए का प्रॉफिट हुआ, और तीन सौ रुपए का प्रॉफिट का मतलब होता है तीन सौ बटे बारह हजार मल्टीप्लाइड बाय सौ। यदि आप इस तरीके से इसको देखें तो कहीं ना कहीं एक दो तीन, एक दो तीन इस तरीके से कट जाएंगे। तीस बटे बारह का मतलब है ढाई परसेंट का प्रॉफिट, यानी कि आपको ओवरऑल जो हो रहा है तीन सौ का प्रॉफिट हो रहा था, जो कि कहीं ना कहीं ढाई सौ परसेंट है। छह टेबल की यदि मैं बात करूं तो आपने यहाँ पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट कमाया, और बारह शेयर की यदि मैं बात करूं तो आपने यहाँ पर दस परसेंटेज का हानि कमाया, और कहीं ना कहीं ओवरऑल क्या हो रहा है तो ढाई परसेंटेज का प्रॉफिट हो रहा है, ढाई परसेंटेज का प्रॉफिट हो रहा है। और हमेशा जब एलिगेशन जब लगाते हैं तो इन दोनों को माइनस करके इस तरफ लिखना होता है, तो पंद्रह और ढाई को माइनस करोगे तो साढ़े बारह परसेंट आएगा। और जब इस तरफ लिखना होता है तो कहीं ना कहीं ढाई और दस को माइनस करने पर यहां पर ढाई परसेंट माइनस का माइनस दस होगा, जो कि कितना है तो ओवरऑल फिर से यहां पर आपका साढ़े बारह परसेंटेज ही है, ठीक। ओवरऑल यहां पे भी आपका साढ़े बारह परसेंटेज ही है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। और अब जब आप इसको रेशियो देखेंगे तो कहीं ना कहीं वैल्यू जो है आपका कट के एक अनुपात एक होगा। तो ओवरऑल क्रय मूल्य कितना था बताइए, बारह हजार था।
अगर टोटल वैल्यू 12,000 है, इस 12,000 को दो बराबर बराबर हिस्सों में बांटना है, यानी यहां भी 6,000 और यहां भी 6,000, मतलब 6,000 रुपए छह टेबल का भी है, 6,000 रुपए 12 चेयर का भी है, तो ओवरऑल मेजों का जो दाम होगा वो 6,000 होगा। ये हो गया एलिगेशन वाला अप्रोच। क्लियर? चलिए, आशा करता हूं आपको एलिगेशन वाला अप्रोच भी समझ में आया होगा और इस सवाल में कैसे इसे लगाना है ये आप सीख गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The total price received while selling a table at a profit of 20% and share at loss of 15% is 890. If the table is sold at a loss of 25% and chair is sold at a profit of 30%, then rupees this much. If find the cost of one table and six chairs. यहां पे कहीं ना कहीं देखिए, मैंने आपको शुरुआती तौर पे बताया था, जब कोई वैल्यू दिया है तो आप आइडेंटिफाई करिए कि क्या दिया है। पिछले सवाल में जो 300 रुपया दिया था वो लाभ था, लेकिन जब यहां पर आपको वैल्यू दिया हुआ है, ये जो है ये 890 और 710, क्या ये लाभ है? आप कहेंगे कि सर ये लाभ नहीं है, ये है सेलिंग प्राइस, क्योंकि इतना पैसा आपको मिल रहा है। देखिए 890 रुपए की राशि प्राप्त होती है जब टेबल को 20% के लाभ और कुर्सी को हम बारह पंद्रह परसेंटेज की हानि पर बेचते हैं। तो आपको समझना है कि कहीं ना कहीं 890 जो है ये कहीं ना कहीं सेलिंग प्राइस है, किसका? तो एक टेबल को 20% के प्रॉफिट पर बेचने पर जो आया और कुर्सी को 15% के हानि पर बेचने पर जो आया। ठीक, साथ ही साथ यहां पर 710 की राशि प्राप्त होती है जब टेबल को 25% और कुर्सी को 30% के लाभ पर बेचा जाता है। तो एक टेबल और छह कुर्सियों का दाम हमें निकालना है। हमें क्या निकालना है? एक टेबल का दाम प्लस छह कुर्सियों का दाम क्या होगा, ये हमें निकालना है। ऑप्शन यहां पे दिया हुआ है। क्लियर? चलिए, देखने पर लग रहा होगा कैलकुलेटिव सवाल है, लेकिन इस कैलकुलेशन में भी कुछ ट्रिक छुपा हुआ है, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा, सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, देखिए सबसे पहली बात आपको क्या निकालना है, यहां पे निकालना है एक टेबल का दाम। एक टेबल को हमने 20% के प्रॉफिट पर बेचा। देखिए जब भी आप किसी सामान को 20% के प्रॉफिट पर बेचते हैं तो उसका कॉस्ट प्राइस तो 100% होता है। 20% के प्रॉफिट पर बेचने का मतलब अब इसका दाम हो जाएगा 120%, यानी कि आपने यहां पर 120% किसका लिया, तो टेबल का लिया, ये इसका है विक्रय मूल्य। और आप जब इसको 15% के लॉस पर बेचोगे तो कहीं ना कहीं इसका वैल्यू कितना आएगा, 15% के लॉस पर बेचने पर 85% किसका, तो चेयर का। ठीक, इसका टोटल दाम है 890 रुपया। ठीक, ये सेलिंग प्राइस है टेबल का, ये सेलिंग प्राइस है चेयर का, दोनों के सेलिंग प्राइस मिलाने पर इतना है। ठीक, अब यहां से बोल रहा है कि यदि हम टेबल को बेचें लॉस पर 25% के, मतलब यहां 75% लेना होगा टेबल का, क्योंकि टेबल अपने आप में 100% है, इसमें से 25% कम करोगे तो कहीं ना कहीं कितना आएगा, 75% ही तो आएगा। ठीक, अब यहां से जब हम इसको 30% के प्रॉफिट पर बेचते हैं, अब चेयर को 30% के प्रॉफिट पर, यानी चेयर का दाम हो गया 130%, तो ये दोनों का सेलिंग प्राइस है, दोनों का सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य को जोड़ने पर कहीं ना कहीं 710 रुपया आ रहा है। ठीक, अब देखिए इस इक्वेशन को सॉल्व करना है तो ये आपको पता होना चाहिए कि परसेंटेज का मतलब बट्टा सौ होता है, बट्टा सौ होता है। इसको दो इक्वेशन है, दो वेरिएबल है, आप लोग इसको बहुत सारे तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। इक्वेशन यानी कि वेरिएबल एलिमिनेशन से, यानी कोएफिशिएंट के एलिमिनेशन से, यानी दोनों को 120 है यहाँ 75 है, तो दोनों को एक बनाकर माइनस करके आप निकाल सकते हैं चेयर का दाम। इन दोनों को फिर चेयर का दाम आ गया तो किसी भी इक्वेशन में डाल के टेबल का दाम निकाल सकते हैं, चेयर और टेबल का दाम आ जाएगा। लेकिन ये अप्रोच जो है कहीं ना कहीं आपसे काफी टाइम मांगेगा। मैं आपको यहां पर एक छोटा अप्रोच बताऊंगा जो कि है शिफ्टिंग अप्रोच। क्या है इसको? Shifting approach. अब शिफ्टिंग अप्रोच सीखने के पहले आपको समझना होगा शिफ्टिंग लगता कहां है, ठीक। दो इक्वेशन दो वेरिएबल आप लोग सॉल्व कर सकते हैं इसको, लेकिन मैं आपको यहां शिफ्टिंग सिखाना चाहता हूं। शिफ्टिंग कहां लगता है ये मैं आपको बताऊंगा। टाइम स्पीड डिस्टेंस के सवाल में भी शिफ्टिंग लगता है, जब इस प्रकार का सवाल आ गया तब, ठीक है। अब देखिए यहां पर 120 और दो अस्सी, ए, पचासी, एक सौ बीस और 85 को जोड़िए। अगर मैं इस 120 को और 85 को जोड़ूं तो कहीं ना कहीं आएगा 205%। अगर मैं इस 75 और 130 को जोड़ूं तो कहीं ना कहीं फिर से आएगा 205। जब भी इस तरीके का वेरिएबल बनता है linear equation in two variable, जहां पर उसके कोएफिशिएंट को जोड़ने पर कहीं ना कहीं सेम वैल्यू आ रहा है, इस तरह के केस में आपका हमेशा शिफ्टिंग लग जाता है। अब इसका मतलब क्या हुआ, अब देखिए इसको सॉल्व कैसे करना है वो मैं आता हूं इस पे, ठीक। जैसे ही आप यहां पर देख रहे हैं कि पहली बार में हमने क्या किया था, टेबल का वैल्यू हमने 120% लिया था, यहां 85 लिया था। अब हमने क्या किया, टेबल का हमने यहां पर 20 और 25 यानी इसको हमने 45 कम किया, 45 कम किया, और कहीं ना कहीं इसको यानी अगर आप देखेंगे तो 20 और यहां 25 कम हुए, और इसको हमने क्या किया 15 और 30 यानी इसका 45 वैल्यू हमने बढ़ाया, यानी कि कुल मिला के हो क्या रहा है, हमने 45% निकाला यहां से और यहां से चेयर में शिफ्ट किया। हमने यहां पे क्या किया, तो आप यहां से ये भी कह सकते हैं कि टेबल का 45% निकाल के हमने यहां पर शिफ्ट किया। जब आप 45% इस तरीके से शिफ्ट करते हैं तो वैल्यू यहां कितना कम हो रहा है उसके ऊपर नजर डालिए। ये पहले 890 था, यहां पर 710, मतलब कहीं ना कहीं 180 कम हुआ। यानी जितने प्रतिशत आप यहां से इधर शिफ्ट कर रहे हैं, यानी टेबल का 45% निकाल के चेयर में शिफ्ट किया तो 45 का 4 गुने यानी कि 180 कम हुआ वैल्यू में। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि आप यहां पर इस 75% को भी क्यों रखे हैं, इस 75% को भी पूरा का पूरा दे दीजिए। जैसे ही आप 75% पूरा का पूरा देंगे तो कहीं ना कहीं आप टेबल का कुछ भी नहीं लेंगे, लेकिन आप यहां से 205 परसेंटेज लेंगे किसका, तो 205 परसेंटेज हम लेंगे चेयर का। और जैसे ही 75% इस वैल्यू से शिफ्ट हो रहा है तो आप जानते हैं इसका 4 गुने यहां से कम होगा, यानी कि 300 कम होगा, 4 गुने 75 का, जो कि है 410। क्लियर? मतलब कहीं ना कहीं एक परसेंटेज का वैल्यू 2 रुपया है, एक परसेंटेज का वैल्यू 2 रुपया है, मतलब कि 100 परसेंटेज का वैल्यू चेयर का जो दाम हो जाएगा वो हो जाएगा 200 रुपया। चेयर का वैल्यू आ गया 200 रुपया। अब चेयर का वैल्यू 200 है तो इसमें डाल दीजिए, इसमें डालोगे तो कहीं ना कहीं 200 का 85 परसेंटेज, 200 का 85 परसेंटेज हो जाएगा 170, और 170 को दूसरे तरफ माइनस करोगे तो कहीं ना कहीं 120% आ जाएगा टेबल का। ठीक है, अब 200 वैल्यू अगर चेयर का आ गया तो चाहे आप किसी में भी डाल सकते हैं, मैं इसमें से किसी भी एक इक्वेशन में डाल देता हूं। जैसे कि मैंने इसमें डाल दिया पहले वाले में, तो ये जो वैल्यू है ये बन जाएगा 170, मतलब 120 परसेंटेज जो टेबल का है वो हो जाएगा एक दो, अ, आठ सौ नब्बे में 170 माइनस करना, मतलब 20 और 70, मतलब कहीं ना कहीं 6 गुना हो रहा है, इसका 6 गुना, मतलब टेबल का जो प्राइस है वो 600 रुपया हो जाएगा, 100%। अब आपसे बोला जा रहा है कि एक टेबल का दाम 600 रुपया और 6 चेयर का दाम, अगर एक चेयर का दाम 200 है तो 6 चेयर का दाम, आ, 1200 रुपये हो जाएगा, तो 600 प्लस 1200 दोनों को जोड़ोगे तो कहीं ना कहीं 1800 जो है इसका टोटल वैल्यू आ जाएगा। क्लियर है, यहाँ पर समझ में आ गया? सी जो है सवाल का सही उत्तर है। ठीक, अब देखिए यहाँ पे आपको बहुत सारी चीजें सीखनी है। ये तो मैंने सारा आपको सॉल्व करके बता दिया कि कैसे सॉल्व करना है, लेकिन आपके मन में अभी भी कुछ डाउट्स होंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ 120% और 85% लिया। पिछला सवाल जब हम ले रहे थे तो डायरेक्ट का डायरेक्ट हम यहाँ पे 15% ले रहे थे जब लॉस दिया था। तो अब ये कैसे समझे कि कहां पे 15% लेना है और कहां पे 120% लेना है? तो उसी के लिए मैंने आपको बताया जो वैल्यूज दिए हैं उसके ऊपर आप फोकस करिए। यहां पर जो वैल्यूज दिया हुआ है ये कहीं ना कहीं इसका सेलिंग प्राइस है, और सेलिंग प्राइस दिया है इसलिए 100% में जब बढ़ जाता है वैल्यू प्रॉफिट के केस में तो 120% ये आपका सेलिंग प्राइस, और लॉस के केस में जो वैल्यू दिया उसको माइनस करने के बाद इतना परसेंट लेने से सेलिंग प्राइस आता है। इसलिए यहां पर मैंने क्योंकि सेलिंग प्राइस दिया था तो सेलिंग प्राइस वाला वैल्यू लिया। लेकिन यहां आप इस क्वेश्चन के लैंग्वेज को देखिए पिछले वाले सवाल में, इस सवाल में आपको क्या हुआ, इतने प्रतिशत का लाभ हुआ। तो जब आपको यहां पर प्रॉफिट का वैल्यू दिया है तो आप यहां पे प्रॉफिट और लॉस का वैल्यू ही ना लेंगे, इसलिए आपको थोड़ा सा चौकन्ना रहना है, जो चीज दिया है सवाल में उतने परसेंट आपको लेना है। ठीक, चलिए आशा करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा सारी चीजें। ठीक है, अगर वीडियो पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, क्योंकि आपके लाइक और सब्सक्राइब से हमारा जो है मोटिवेशन बढ़ता है कि हम और अच्छा कंटेंट आपको प्रोवाइड करें। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। A man bought an article for 5400, he sold it at a loss of 30%. With this amount he bought another article and sold it again at a gain of 60 percentage. What is the overall percentage gain or loss? यहां पर एक व्यक्ति ने क्या किया, इतने रुपए में किसी वस्तु को खरीदकर उसको 30% के हानि पर बेचा। इस हानि पर बेचने में जो प्राप्त राशि थी उससे इसने किसी एक और वस्तु खरीदी और फिर क्या किया, उसको 60% के लाभ पर बेच दिया। ओवरऑल ये जो दो प्रक्रिया करने के बाद उसको कितने का लाभ या हानि हुआ ये हमें बताना है। देखिए जब भी आपको परसेंटेज निकालना है, परसेंटेज निकालने का मतलब ये है कि आपको इस वैल्यू का कोई आवश्यकता नहीं है। जब तक आपको यहां रुपीज में सवाल ना दिया हो तब तक आपको इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। ठीक, या ऐसा कोई ट्रांजैक्शन हो रहा हो जहां के बीच में कोई रुपीज रुपीज का ट्रांजैक्शन हो रहा है, वहां पे आपको ये सारी चीजें, चीजों का आवश्यकता पड़ती है। लेकिन जब चीजें यहाँ परसेंटेज में हो रही है तो परसेंटेज से आप उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए सीपी और एसपी की यदि मैं बात करूं, सीपीएसपी की यदि मैं बात करूं तो पहले आपने क्या किया, आपने यहां पर 30% के लॉस पे बेचा, मतलब 100 रुपए पे खरीदा और 70 रुपए पर इसको बेच दिया, तो ये आपका क्या हुआ, ये आपका बन गया सेलिंग प्राइस। लेकिन इसी 70 रुपए में आपने एक और वस्तु खरीदी तो उस वस्तु का क्रय मूल्य 70 हो जाएगा, और अब आपने क्या किया, इसी वस्तु को आपने फिर से बेचा 60% के लाभ पर, और 70 का 60% होता है 42, सत्तर, 70 का 7% कैसे होगा, sixty multiplied by seventy multiplied by sixty by hundred, और कहीं ना कहीं आपको इस बार 42 यूनिट का प्रॉफिट हो रहा है, जो कि इसके सेलिंग प्राइस को कॉस्ट प्राइस बनाने के बाद आया। जैसे ही मैं इन दोनों को जोड़ूंगा तो कहीं ना कहीं अब जो फाइनल सेलिंग प्राइस आएगा वो हो जाएगा 70 प्लस 42, यानी कि कहीं ना कहीं एक सौ बारह, एक सौ बारह। मतलब ओवरऑल अगर शुरुआती तौर से अंत तक हम चलें तो हमने खरीदा कितने पर, हमने खरीदा 100 पर, और हमने बेचा कितने पर, तो हमने बेचा 112 पर, यानी कुल 12% का प्रॉफिट हो रहा है, क्योंकि 100 में जितने का प्रॉफिट होता है उसी को परसेंटेज कहते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं यहां पर जो ओवरऑल प्रॉफिट हुआ वो 12% का हुआ। आशा करता हूं ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, एक a shopkeeper calculated his profit percentage on selling price which comes out to be 30%. Had it been calculated as usual on the cost price then what is the required percentage? अगर एक दुकानदार ने विक्रय मूल्य पर लाभ की गणना की होती तो उसे 30% निकल रहा था। यदि लागत मूल्य पर हमेशा की तरह ही गणना की होती तो प्रतिशत लाभ क्या है। देखिए इस सवाल में सिंपल सी बात है कि 30% की जो प्रॉफिट दी गई है वो किसमें दी गई है, तो वो आपके सेलिंग प्राइस में दी गई है। मतलब अब हम यहां से रेफरेंस लेंगे सेलिंग प्राइस का। सीपी और एसपी के अनुपात की यदि मैं बात करूं तो 100 रुपया यदि हमारा सेलिंग प्राइस है तो कहीं ना कहीं हमारा यहां से जो क्रय मूल्य आएगा वो क्रय मूल्य आ जाएगा 70 का। क्यों? क्योंकि यहां पर 30% का प्रॉफिट हो रहा है। तो अगर मैं इसको 100 मान लूं, 100 मान लूं, तो 100 का 30% जो है 30 होता है, यानी 30 का लाभ हो रहा होगा। और लाभ का मतलब है कॉस्ट प्राइस कम होना चाहिए, तो आप इस वैल्यू में 30 कम करेंगे। ये बात मैंने कई बार समझा दिया, अब आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। पिछले वीडियो में भी ऐसा सवाल लिया था, इस वीडियो में भी ऐसा सवाल हमने लिया है। मतलब कि समझिए कि अब आपका जो अनुपात है वो सात अनुपात दस का है। तो अगर आप किसी वस्तु को 7 में खरीदकर 10 में बेचेंगे तो एक्चुअली जो परसेंटेज प्रॉफिट निकलता है वो आपके क्रय मूल्य पर निकलता है 7 पर। तो 3 का अगर प्रॉफिट हो रहा है 7 में तो बताइए परसेंटेज प्रॉफिट क्या होगा। एक बटे चौदह का मतलब आप सब जानते हैं fourteen two by seven percentage होता है, लेकिन कहीं ना कहीं तीन बटे सात है, सॉरी एक बटे सात का मतलब चौदह दो बटे सात प्रतिशत होता है, और क्योंकि यहां पर तीन बटे सात है तो इसका 3 गुना प्रॉफिट होगा जो कि हो जाएगा forty two six by seven percentage, forty two six by seven percentage, यानी कहीं ना कहीं जो है बी सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है, यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। 30 नंबर का सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, यहां दिया हुआ है on selling article for eight hundred rupees a person makes a loss of twenty percentage of its selling price. At what percentage should he sell to gain 25% on the cost price? देखिए किसी वस्तु को जब 800 रुपए पर बेचा जाता है तो व्यक्ति को विक्रय मूल्य पर 20% खो देता है, यानी कि विक्रय मूल्य का 20% ये व्यक्ति खो रहा है। उसे अपने लागत मूल्य पर 25% के लाभ पर उसे बेचने के लिए, यानी प्राप्त करने के लिए उसे किस दाम पर बेचना चाहिए। तो देखिए अगेन यहां पर विक्रय मूल्य के ऊपर दिया हुआ है, तो सबसे पहली बात अगर 20% का उसे लाभ लॉस हो रहा है यानी 1/5 होगा, यानी सीपी और एसपी के रेशियो की यदि मैं बात करूं तो 5 अगर सीपी है तो क्योंकि यहां पर लॉस हो रहा है, देखिए लॉस का मतलब होता है कॉस्ट प्राइस ज्यादा होना चाहिए, और अगर ये सेलिंग प्राइस के रेफरेंस में तो इस डिनोमिनेटर को मुझे एसपी बनाना पड़ेगा, और एक जो है अब यहां पर बढ़ेगा तो कॉस्ट प्राइस कहीं ना कहीं 6 आएगा, ठीक। या फिर आप इसको ऐसा भी समझ सकते हैं कि ये अगर 60 है तो ये 50, ऐसा भी ले सकते हैं, या आप इसको ऐसा भी ले सकते हैं कि अगर ये 100 है तो कहीं ना कहीं 20 कम करोगे तो यहाँ पे आपका 20 ज्यादा करोगे तो 120 आ जाएगा, ऐसा भी आप इसको ले सकते हैं। तो अगर वैल्यू जो था यहां पर 800 रुपया दिया था, 800 रुपया, क्योंकि यहां पर विक्रय मूल्य 800 है, मतलब कहीं ना कहीं इसका 8 गुना हो रहा है, तो क्रय मूल्य भी इसका 8 गुना होगा, मतलब कहीं ना कहीं 960 रुपए में आपने इसको खरीदा होगा और आप बेच रहे हैं इसको 800 रुपया पे। अब सवाल बहुत सिंपल है कि आप इसको बेचते हैं 25% के लाभ पर, तो विक्रय मूल्य क्या है? मतलब सिंपल सी बात है कि सेलिंग प्राइस जो होती है, सेलिंग प्राइस जो है वो कहीं ना कहीं 960 रुपया तो आपका विक्रय क्रय मूल्य हो गया, और 25% का लाभ कमाने का मतलब 125% कमाना। 125% किसका, तो इसका 125%, 125% आपको यहां कमाना होगा, यानी 125/100। तो अगर मैं 25 से इसको काटूं तो 25 से काटने पर ऊपर 5 आएगा, नीचे 4 आ जाएगा। 4 से यदि मैं इसको काटूंगा तो 240 आएगा, 240 गुणे 5 करोगे तो कहीं ना कहीं 1200 रुपया जो है ये इसका विक्रय मूल्य हो जाएगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं सी जो है सवाल का सही उत्तर है, ठीक। I hope ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आया होगा 30 नंबर का, कि हमें इसको कैसे सॉल्व करना है। चलिए आगे बढ़ता हूं। अगला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर है, यहां दिया हुआ है a shopkeeper buys a product of rupees eighty rupees per KG at twenty percent of the product was damaged, ठीक है, at what price should he sell the remaining to earn forty percentage profit. देखिए एक दुकानदार ने क्या किया, 80 रुपए प्रति किलोग्राम पे कुछ खरीदा था, जिसमें से 20% क्षतिग्रस्त हो गया, यानी कि खराब हो गया, बेकार हो गया, ठीक है, डिस्ट्रॉय हो गया, और 40% के लाभ अर्जित करने के लिए शेष को प्रति किलोग्राम कितने कीमत पर बेचना चाहिए। तो देखिए यहां पर थोड़ा सा आपको चौकन्ना रहना है कि जब आप खरीद रहे थे तो आपके पास सपोज 100% चीजें थी, लेकिन जब आप बेचोगे तो कहीं ना कहीं आपके पास 80% चीजें होंगी, क्योंकि 20% जो खराब हो गई। तो ऐसे केस में करना क्या है, मान लेते हैं कि हमने इसको जब खरीदा था तो 80 रुपए पे खरीदा था, तो जो टोटल कॉस्ट प्राइस था वो 80 रुपया था, लेकिन यहां पर हमारे पास 100 आर्टिकल थे, यहां पर हमारे पास 100 आर्टिकल थे, क्योंकि 20% जो वस्तुएं हैं वो खराब होनी है, यानी कुल जो क्रय मूल्य लगा होगा वो हमें 8000 रुपया लगा होगा, 8000 रुपया। यानी कुल जो सेलिंग प्राइस टोटल आना चाहिए, टोटल जो सेलिंग प्राइस हमें मिलना चाहिए वो कितना मिलना चाहिए, तो आपका जवाब होगा इसमें 40% का लाभ कमाना, इसका 40% प्लस करना, अगर इसका 40% का प्लस करोगे तो कहीं ना कहीं आ जाएगा टोटल सेलिंग प्राइस 8000 इंटू एक सौ चालीस बटा सौ, इतना हमारा टोटल सेलिंग प्राइस होगा 40% बढ़ाने के बाद। लेकिन जब हमें प्रति किलोग्राम निकालने को कहा गया तो ये 100 किलोग्राम का वेट है, क्योंकि यहां पे मैंने 100 किलोग्राम लिया था, लेकिन जब बेचने जाओगे तो क्या हमारे पास 100 किलोग्राम होगा? नहीं होगा। और हमें प्रति किलोग्राम का वेट निकालना है, तो अगर प्रति किलोग्राम का वेट निकालना है तो इसको एक बार 80 से बांटना भी होगा। ये टोटल था बटे 80 करना होगा, क्योंकि 100 शुरुआती दौर पे था हमारे पास, अब हमारे पास 80 ही सामान बचा हुआ है, तो 80 से इसको एक बार बांटना पड़ेगा। तो कितनी सिंपल सी बात है कि ये 80 और 100 8000 होता है, ये पूरा कट जाएगा, मतलब 140 रुपए केजी इसको आपको बेचना होगा। तो उत्तर आपका ये हो जाएगा। क्लियर, बात समझ में आ गई। इसको समझने के लिए आप डायरेक्टली अगर सॉल्व करना चाहते हैं तो आप एक लाइन में इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं कि हमारा जो कॉस्ट प्राइस है वो शुरुआती दौर पे कितना था, वो शुरुआती दौर पे था 80 रुपया, लेकिन यहां पर हमारे पास आर्टिकल कितने थे तो 100, ये हमारा क्रय मूल्य हो गया। ठीक, बेचने की बात होगी तो हमें इसको 40% लाभ पर बेचना है, मतलब 140 बटे 100 पर बेचना है। लेकिन जब बेचने जाओगे तो हमारे पास 100 किलोग्राम आर्टिकल नहीं है, हमें, हमारे पास अब 80 किलोग्राम आर्टिकल है, तो बटे में एक बार 80 भी करना होगा। ये आपके एक लाइन का सोल्यूशन है और एग्जाम में आपको इतना ही चलाना है। ठीक है, तो एग्जाम में आप हैबिट डालिए कि इस तरीके से आप सॉल्व करें। एक्सप्लेनेशन के लिए मैंने बाकी चीजें अभी यहां पर नोट डाउन किया था। सिमिलर पैटर्न का मैं एक और सवाल यहां पर लेता हूं जिसमें कि आपको ऐसा ही कुछ सेम चीज है, उसी के ऊपर बेस्ड सवाल है। यहां पर देखिए, यहां पर दिया हुआ milkman purchased 100 litres of milk at rupees 45 rupees per litre, on the way 10 litres of milk got spilled, in order to make 25 percentage he must sell the remaining at what rate. तो यहां प्रति लीटर में बेचने का दाम आपको निकालना है। समझिए बात को कि 45 रुपए प्रति लीटर की दर से इसने दूध खरीदा था, 100 लीटर दूध, लेकिन 10 लीटर दूध जो है रास्ते में गिर जाता है और शेष दूध को किस दर पर बेचना चाहिए कि 25% की लाभ उसको पहुंचे। तो सबसे पहली बात आपको समझना है कि 100 लीटर दूध जब 45 रुपए की दर से आप खरीदेंगे तो टोटल जो क्रय मूल्य लगेगा वो लगेगा 45 मल्टीप्लाइड बाय 100, इतने रुपए का क्रय मूल्य लगेगा। और 45 मल्टीप्लाइड बाय 100 यदि क्रय मूल्य है, आपको समझना है कि इसमें आपको 25% का प्रॉफिट कमाना है। 25% का प्रॉफिट मतलब आपको जो पैसे मिलने चाहिए वो 125 बाय 100, ये तो आपका क्रय मूल्य है, इससे आपको 25% ज्यादा मिलना चाहिए, यानी इतना आपको विक्रय मूल्य कमाना है। साथ ही साथ आपको यह भी समझना है कि जब खरीद रहे थे तो 100 लीटर था, लेकिन जब बेच रहे हो तो अब कितना है, ये तो लीटर हमने मल्टीप्लाई कर दिया, यानी टोटल कॉस्ट है। तो प्रति लीटर जब आपको निकालना है कि कितना कमाना है तो आपको समझना होगा कि 100 में से 10 लीटर दूध तो रास्ते में गिर चुका है, मतलब अब यहां पर आपको एक बार इसे 90 से भी बांटना होगा क्योंकि टोटल जो पैसे आपको आएंगे वो यहां से आएंगे। ठीक, तो 45 को इस 90 से 90 से अगर 45 को काटेंगे तो 2 यहाँ पे आएगा, 100 और 100 कट गया तो 125 बटा दो करने पर यहाँ कहीं ना कहीं रुपीज 62.5 जो है पर लीटर होगा, यानी ए जो सवाल का सही उत्तर है। क्लियर है? चलिए आई होप ये सवाल आपको समझ में आया होगा। इस तरीके के पैटर्न के सवाल को कैसे हैंडल करना है ये आप समझ पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहां से मैं जो क्वेश्चंस लेने वाला हूं वो कहीं ना कहीं आपके बेस्ड है number of articles पे, यानी कि संख्याओं पर, वस्तुओं के संख्या पर आधारित प्रश्न है। यानी कि यहाँ पर आप एक एक आर्टिकल नहीं, कुछ ज्यादा आर्टिकल्स भी आप यहाँ पे खरीदेंगे तो देखेंगे कि इस तरीके के पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस में कैसे हमें हैंडल करना है प्रॉफिट एंड लॉस को। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर दो तरीके होते हैं, या तो हम एक वस्तु के क्रय मूल्य या विक्रय मूल्य के ऊपर काम करें या फिर हम उसके एलसीएम पे काम करें। तो दोनों चीजें मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, सवालों के ऊपर आधारित जो है वो हमारा रहेगा कि एलसीएम लेना है कि यहाँ पर एक एक वस्तु का आर्टिकल का प्राइस लेना है। जैसे कि पहला सवाल देखिए, a person sold 25 articles for 2500 and incurred a loss of 10%. How many articles should he sell for 2400 to make a profit of 20%? तो देखिए जब उसको 2500 रुपया में 25 वस्तुएं बेची थे तो यहां पर 10% का हानि हुआ था। 20% का लाभ यदि कमाना है तो उसे 2400 रुपए में कितने वस्तु बेचने चाहिए ये हमें बताना है कहीं ना कहीं। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहली बात, यहाँ 25 वस्तुओं का जो सेलिंग प्राइस है वो कितना है, तो 2500 रुपया है। मतलब एक वस्तु का जो सेलिंग प्राइस है वो कितना हो जाएगा, तो वो 100 रुपया हो जाएगा। ये कौन सा सेलिंग प्राइस है? ये वो सेलिंग प्राइस है जब आप यहां पर दस प्रतिशत की हानि हम यहां पर कमा रहे हैं। तो टेन परसेंटेज का लॉस है, और टेन परसेंटेज का लॉस का मतलब होता है कि सेलिंग प्राइस जो है वो कहीं ना कहीं नाइन्टी परसेंटेज। दस परसेंटेज का लॉस का मतलब है कि सेलिंग प्राइस जो है वो कितना है, तो इतना है, यानी नाइन्टी परसेंटेज। आपको क्या करना है, आपको यहां पे कमाना है बीस परसेंटेज का प्रॉफिट। तो अगर आपको प्रॉफिट कमाना है बीस परसेंटेज का, तो आप बताइए अब कि सेलिंग प्राइस कितना होगा, तो आपका जवाब होगा सेलिंग प्राइस होना चाहिए एक सौ बीस परसेंटेज का। मतलब एक वस्तु का सेलिंग प्राइस सौ रुपया तब था जब हम यहां पर नब्बे परसेंटेज का लॉस कमा रहे थे। अब एक वस्तु का अगर सौ रुपया दाम है जब नब्बे परसेंट का लॉस कमा रहे थे तो एक सौ बीस परसेंट यानी कि आपको कमाना है, तो यहां पर कितना आपका वैल्यू आ जाएगा, सौ डिवाइडेड बाय नब्बे। दस परसेंटेज का लॉस कमा रहे थे तो नब्बे परसेंट सेलिंग प्राइस था, ठीक है, और बीस परसेंट का प्रॉफिट कमाने के लिए सेलिंग प्राइस अब एक सौ बीस होगा, यानी कहीं ना कहीं एक सौ बीस मल्टीप्लाई। ये है एक वस्तु का विक्रय मूल्य, एक वस्तु का विक्रय मूल्य। आपसे सवाल ये नहीं पूछ रहा था कि एक वस्तु का विक्रय मूल्य बताइए, आपसे पूछ रहा था कि चौबीस सौ रुपया में कितने वस्तुएं बेचोगे, ठीक है। तो अगर एक वस्तु का दाम इतना है, मैं मान लेता हूं कि मैंने एन वस्तुएं बेचे, तो एन मल्टीप्लाइड बाय इतना करने पर टोटल नंबर वस्तु आ जाएगा, यानी टोटल प्राइस आ जाएगा, कितना आएगा। जैसे कि अभी अभी हम पहले भी देख रहे थे कि सौ रुपए में अगर पैंतालीस यानी सौ लीटर का पैंतालीस रुपये प्रति लीटर ले रहे हो तो सौ मल्टीप्लाइड बाय पैंतालीस करने पर टोटल प्राइस आ जाता है। उसी प्रकार से अगर एक वस्तु का प्रति वस्तु इतना रुपया अगर हमें कमाना है, मल्टीप्लाइड बाय मैं एन कर दूंगा तो इतना टोटल प्राइस हमें कमाना होगा, और ये बराबर है टोटल सेलिंग प्राइस के जो कि है चौबीस सौ रुपया।
जो कि है 2400 रुपया के। तो कॉन्सेप्चुअली बस आपको चलना है, सारी चीजें क्लियर हो जाती हैं, ठीक है। तो 120 का यदि मैं 0 0 काटूं तो कहीं ना कहीं ये 1200 जो है इसको काटेगा दो बार, और ये 9 यहां छूट गया और 2 वहां छूट गया, मतलब टोटल 18 वस्तु आएंगे। एन का मान जो है कहीं ना कहीं 18 आ रहा है। तो कॉन्सेप्चुअली आपको समझना है कि यहां हमें क्या निकालना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अब person bought some article at rupees six for twenty for five and sold them at the rate of five for rupees six, what is the profit और लॉस परसेंटेज। 5 रुपए के हिसाब से अगर 6 वस्तुएं खरीदी जाती है और 6 रुपए के हिसाब से 5 बेची जाती है तो लाभ या हानि क्या होगा। देखिए इस, इस तरह के सवाल को करने के दो तरीके। पहला है कि वस्तुओं को इक्वल किया जाए यानी एलसीएम लिया जाए, या फिर आप यहाँ पे सीपीएसपी के रेशियो पर भी काम कर सकते हैं। तो मैं दोनों बताऊंगा। पहले आपको एलसीएम अप्रोच बता देता हूं। एलसीएम अप्रोच में करना क्या है, आपको समझना है यहां पर कि 6 वस्तुओं का जो है इतने पर हमने खरीदा था, मतलब 6 आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस आपको दिया है कितना, तो रुपीज फाइव, और साथ में आपको 5 वस्तुओं का सेलिंग प्राइस दिया है तो कितना, तो दिया हुआ है रुपीज सिक्स, करेक्ट है। अगर 5 वस्तुओं का क्रय मूल्य जो है वो छह, छह वस्तुओं का क्रय मूल्य दिया हुआ है 5 और 5 वस्तुओं का विक्रय मूल्य दिया हुआ है 6, तो कहीं ना कहीं यहां पर इम्बैलेंस्ड है। आप जितनी वस्तुएं खरीदते हैं उतनी वस्तु बेचने होंगे। तो या तो आप यहां पर एक वस्तु का क्रय मूल्य निकालेंगे जो कि 5/6 हो जाएगा, और एक वस्तु का विक्रय मूल्य निकालेंगे जो कि कहीं ना कहीं छह, छह बटा पांच हो जाएगा। इस तरीके से आप क्रय मूल्य विक्रय मूल्य निकाल सकते हैं, ठीक। या फिर एक और तरीका मैं आपको बता देता हूं कि आप इसका एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम का मतलब है कि इसको 5 गुणा कर देना तो ये 30 बन जाएगा, तो यहां भी कहीं ना कहीं 5 गुणा होना चाहिए। इसको 6 गुणा करेंगे तो 30 हो जाएगा, यहाँ पे कहीं ना कहीं 6 हो जाएगा। यानी कहने का मतलब हमारे पास 30 का क्रय मूल्य है, 30 वस्तुओं का क्रय मूल्य है और कहीं ना कहीं 30 वस्तुओं का विक्रय मूल्य भी है। इसको भी हटा सकते हैं, ये कहीं ना कहीं 30 बन जाएगा। और 30 वस्तु का क्रय मूल्य जो है वो है 25 रुपया, और 30 वस्तुओं का जो विक्रय मूल्य है ये 25 हो जाएगा, और 30 वस्तुओं का विक्रय मूल्य छह गुणे छह यानी कि यहां पर 36 रुपया। तो अब आप बताइए कि 25 रुपए में किसी चीज को खरीदकर 36 में बेचोगे तो क्या होगा, तो प्रॉफिट होगा। और प्रॉफिट परसेंटेज ही आपको निकालना है, तो प्रॉफिट परसेंटेज कितने का हो रहा है, कहीं ना कहीं 11 रुपया का प्रॉफिट हो रहा है, और 11 रुपया का प्रॉफिट कितने में, तो 25 में, मल्टीप्लाइड बाय 100 कर लेते हैं। तो यहां पर 25 से इसको काटोगे तो 4 आएगा, यानी 44% का आपको प्रॉफिट है, 44% का आपको प्रॉफिट है। तो यहां से डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर, यहां तक साथ समझ में आ गई। अब देखिए मैंने आपको इसके पहले बताया था एक वस्तु वाले से भी आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, यानी कि सीपीएसपी का रेशियो लेकर। तो देखिए उसको भी मैं आपको बता देता हूं कि कैसे सॉल्व होगा। वहां पे हमें समझना होगा कि कहीं ना कहीं 6 का जो कॉस्ट प्राइस है वो आपको दिया था 5 रुपया, और साथ में 5 का जो सेलिंग प्राइस दिया हुआ है वो कितना दिया था, वो कहीं ना कहीं 6 रुपया दिया था। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि एक वस्तु के क्रय मूल्य और एक वस्तु का विक्रय मूल्य का अनुपात क्या है, तो एक वस्तु का क्रय मूल्य हो जाएगा 5/6 एक वस्तु का विक्रय मूल्य हो जाएगा छह बटा पांच। अब इसका अनुपात ही तो है, क्योंकि प्रॉफिट परसेंटेज और लॉस परसेंटेज जब निकालने की बात है तो आप जानते हैं सीपीएसपी का रेशियो जब हो तो कहीं ना कहीं हमारा वैल्यू जो है वो चेंज नहीं होता है, परसेंटेज सेम आता है। तो इस पांच को उठा के यहाँ भेज दीजिए, छह को उठा के यहाँ भेज दीजिए। पांच यहाँ पे आएगा तो पच्चीस बनेगा, छह यहाँ पे जाएगा तो कहीं ना कहीं छत्तीस बनेगा, ठीक। तो अब बताइए कि परसेंटेज प्रॉफिट कितने का हो रहा है। परसेंटेज प्रॉफिट जो है इसका वैल्यू हो जाएगा कि 25 में खरीद कर 36 पर बेच रहे हो तो कहीं ना कहीं 11 का प्रॉफिट हो रहा है, और 11 का प्रॉफिट कितने में हो रहा है तो ग्यारह बटा पच्चीस मल्टीप्लाइड बाय सौ, यानी कहीं ना कहीं यहां पर 44 परसेंटेज का प्रॉफिट हो रहा है। 44 परसेंटेज यानी डी जो है सवाल का सही उत्तर। आशा करता हूं ये आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे हमें हैंडल करना है। चाहे आप इसमें शॉर्ट ट्रिक लगाना चाहते हैं तो इस तरीके से लगाइए, या कहीं ना कहीं एलसीएम अप्रोच भी है, एलसीएम अप्रोच भी बहुत फायदेमंद है, इसका भी हमें यूज करना आना चाहिए और ये भी यूज होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। A person bought some articles at the rate of 11 for 10 and sold them at the rate of 10 for 11. What is the profit percent? तो 10 रुपए के भाव से ये 11 खरीदता है और 11 रुपए के भाव से 10 बेचता है, तो क्या होगा, लाभ या हानि होगी। तो सिंपल सी बात है, सीपी कितना है, जब सीपी दिया है तो बोल रहा है 11 का सीपी 10 रुपया, और कहीं ना कहीं जब बेच रहा है तो बोल रहा है कि 10 का एसपी जो है वो कितना है, तो 11 रुपया है। तो सीपी अनुपात एसपी जब निकालना है तो क्या करोगे, सीपी हो जाएगा भाई दस बटा ग्यारह और जो एसपी हो जाएगा वो हो जाएगा ग्यारह बटा दस। अब इसका एलसीएम लेकर आप या इसको ऐसे पहुंचा सकते हैं, 10 को इधर और 11 को इधर, मतलब 100 रुपए में खरीद कर एक सौ इक्कीस रुपए में बेच रहे हो तो कहीं ना कहीं क्या होगा, 21% का प्रॉफिट होगा। और 100 में इक्कीस परसेंट, सौ में इक्कीस का प्रॉफिट यानी कि परसेंटेज भी उतना ही है, 21 का प्रॉफिट हो रहा है ना 100 में, मतलब कहीं ना कहीं 21% का प्रॉफिट हो रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, some fruits are bought at the rate of 11 for 100 and an equal number are bought for 9 for 100. If all the fruits are sold at the rate of 10 for 100, then what is the gain or loss percentage in the entire transaction? ग्यारह रुपए मतलब सौ रुपए में आपने 11 की दर से कुछ फूल ख-, फलों को खरीदा और उतने ही फल 100 रुपए में हमने 9 की दर से खरीदे जितने हमने पहले खरीदे थे, ठीक है। यानी पहले 11 खरीदा बाद में 9 खरीदा, ये गलत है। जितना आपने पहली बार में खरीदा उतना आपने दूसरी बार वाले में भी खरीदा। और यदि सभी फलों को हम 10 रुपए में, यानी कि 10 रुपए में ही बेच रहे हैं ना, 100 रुपए का अगर 10 फल बेच रहे हैं यानी एक फल 10 रुपए में बिक रहा है, तो बताना है कि पूरे लेन देन में लाभ हुआ कि हानि हुआ और परसेंटेज बताना है। तो यहां पर आपके ऑप्शन लाभ हानि दोनों में है। तो बताइए भाई कैसे सॉल्व करोगे। यहां पर देखिए, अब यहां एलसीएम लेना अनिवार्य हो जाता है, क्योंकि अगर मैं कहूं कि पहले का कॉस्ट प्राइस, तो 11 का सीपी कितना है, तो 11 का सीपी है 100 रुपया, और साथ में 9 का दूसरे वाले का जो सीपी है ये भी कितना है, तो 100 रुपया है। अब जब भी मैंने कहा कि यहां पर बैलेंस होना चाहिए तो आपने पहली बार जितना खरीदा उतना ही दूसरी बार में खरीदा था। तो अगर पहली बार में 11 का सीपी है, दूसरे बार में 9 का सीपी, यानी कहीं ना कहीं गलत है। तो 11 और 9 का जो एलसीएम होता है यानी कि 99 आपको बनाना होगा। तो मुझे यहां पर क्या मल्टीप्लाई करना होगा, इसको 9 से, तो अगर इसको 9 से मल्टीप्लाई किया तो ये भी 9 से मल्टीप्लाई होगा, ये 99 बन गया। इसको 11 से मल्टीप्लाई करोगे तो कहीं ना कहीं ये भी 11 से मल्टीप्लाई होगा। मतलब ओवरऑल हमने यहाँ पे 99 जब खरीदे पहले वाले का, तो हमारा जो प्राइस लगा वो कहीं ना कहीं कितना लगा, तो 900 रुपया लगा, ठीक, 900 रुपया। और दूसरे वाले की भी अगर बात करें तो यहां पर भी हमने 99 खरीदे तो 99 का जो कॉस्ट प्राइस लगा वो कहीं ना कहीं यहां पर कितना लगा, 1100 रुपया लगा, ठीक, 1100। क्लियर। ओवरऑल यदि हम देखें तो 99 प्लस 99 यानी एक सौ अट्ठानवे यानी one ninety eight, one ninety eight total हमारे फल थे। इसका टोटल जो कॉस्ट प्राइस लगा वो लगा यहां से दोनों को जोड़ने पर जो आ रहा है वो आ रहा है 2000 रुपया, 2000 रुपया, ठीक। अब सेलिंग प्राइस की बात करते हैं। सेलिंग प्राइस देखोगे तो 10 का सेलिंग प्राइस कितना दिया हुआ है, 10 का सेलिंग प्राइस दिया हुआ है 100 रुपया। मतलब एक आर्टिकल का जो सेलिंग प्राइस है वो 10 रुपया। अगर एक आर्टिकल का 10 रुपया है तो 198 आर्टिकल का जो सेलिंग प्राइस होगा वो कहीं ना कहीं रुपीज 1980 ही रहेगा। मतलब 2000 पे खरीद रहे हो और उन-, 1980 रुपया पर आप बेचोगे इसको, क्योंकि देखिए कहीं ना कहीं 10 का अगर 100 रुपया सेलिंग प्राइस है तो एक का 10 रुपया होगा और 198 फलों का 1980 रुपया होगा। तो बताइए भाई प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है? सिंपल सी बात है, यहां पर सीपी ज्यादा है एसपी कम है, तो अब यहां से परसेंटेज लॉस होगा। और लॉस कितने का हो रहा है, तो कहीं ना कहीं यहां से 20 का लॉस हो रहा है और 20 का लॉस कितने में हो रहा है, 2000 में हो रहा है, मल्टीप्लाइड बाय 100। तो दो जीरोस, दो जीरोस, यहां से एक जीरो इसको काट देगा, मतलब कहीं ना कहीं एक परसेंटेज का आपको लॉस हो रहा है यहाँ पे। तो आपका जो उत्तर है वो लॉस वाला होगा, यानी 1% का यहाँ पे हानि हो रही है। तो बी ऑप्शन जो है सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर है, समझ में आ रहा है कैसे हमें यहाँ पर नंबर ऑफ क्वेश्चंस वाले सवाल को लगाना है। कभी-कभी जो होता है हमें यहाँ पर एलसीएम वाला अप्रोच से सॉल्व करना होता है, कभी-कभी जो है हमें यहाँ पर आ, जो रेशियो वाले अप्रोच से सॉल्व करना होता है। यहाँ पे ज्यादा आसान है कि आप नंबर को एलसीएम लेकर सॉल्व करें, क्योंकि अलग-अलग वैल्यूज पे हम खरीद रहे थे और बेच रहे हैं तो इकट्ठा इन सबको एक साथ बेच रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ से। अब यहाँ पे दिया है कि यहाँ पर एक व्यक्ति है जो कि यहाँ पर बनाना खरीदता है, bananas at the rate of eight for thirty four and sold them at twelve for fifty seven. How many banana shall he sold to earn a profit of fifty five rupees. तो देखिए यहाँ पर एक आदमी जो है 34 रुपए पर 8 केले खरीद के दर से केले खरीदता है और 57 रुपए में 12 केले की दर से उसे बेचता है। 55 रुपए का लाभ अर्जित करने के लिए कितने केले बेचने होंगे? तो पहले तो ये समझना होगा कि अगर हम यहाँ पर कुछ लाभ कमा रहे हैं तो कितने केले पर कितने लाभ कमा रहे हैं, ये हमें समझना होगा। उसके लिए हमें क्या-क्या इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, तो सबसे पहले आप देखेंगे हमें जो इंफॉर्मेशन दिया है वो कहीं ना कहीं 8 केले को खरीदने का दाम दिया है, वो कितना है तो 34 रुपया।
बेचने की बारी आई तो 12 केले का सेलिंग प्राइस दिया हुआ है, वो कितना है तो रुपीज 57 दिया हुआ है। क्लियर। अब यहां से यदि मैं इसको सॉल्व करने की कोशिश करूं तो कहीं ना कहीं जो वैल्यू है इसको अगर मैं 2 से काटूंगा तो यहां 4 आ जाएगा, ये बन जाएगा आपका कहीं ना कहीं वैल्यू इसका बन जाएगा आपका 17। ठीक है, अब इसको भी मैं क्या बना सकता हूं, 12 बना सकता हूं। कैसे, इसमें 3 मल्टीप्लाई करके, इसको 3 मल्टीप्लाई कर दूंगा, इसको 3 मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो कहीं ना कहीं मेरे जो दोनों वैल्यूज इक्वल हो गए कि 12 केले, यहां पर भी 12 हो गया और ये हो जाएगा आपका 51 रुपया। तो 12 केले में अगर देखा जाए तो 51 रुपया हम कमा रहे हैं, यानी कि 51 रुपया देना पड़ रहा है खरीदने के लिए। और 12 केले जब बेचने की बारी आ रही है तो हम यहां पर 57 रुपए कमा रहे हैं। तो लाभ होता क्या है, प्रॉफिट होता है cost price, selling price minus cost price. तो कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि 12 केले खरीद कर बेचने पर हमें प्रॉफिट हुआ 6 रुपया का। मतलब आप समझिए कि 6 रुपए का प्रॉफिट कमाने के लिए, 6 रुपए का प्रॉफिट कमाने के लिए हमें इसका दुगना केले यानी कि 12 बनाने के लिए बेचने पड़ेंगे। बात समझ में आ रही है? जितना का प्रॉफिट है उससे दुगना नंबर के बनाने हमें यहां पर, यानी कि उसके दुगने नंबर का केला हमें यहां पर बेचना होगा। अगर 6 रुपए कमाना है तो 12 बनाना, 1 रुपए कमाना है तो उसका डबल बनाना। अब यहां से आपसे बोल रहा था कि 55 रुपए का प्रॉफिट कमाना है, रुपीज 55 का प्रॉफिट, और रुपीज 55 का प्रॉफिट का मतलब क्या हुआ, इसका दुगना करना, यानी कि अगर यहां दुगना हो रहा है तो इसका भी दुगना कर देंगे, इसका दुगना करेंगे तो 110 केले जो है इतने हमें बनाना खरीद कर बेचने होंगे। क्योंकि अगर 6 रुपए का प्रॉफिट के लिए 12 बनाने की आवश्यकता है तब जाके आप 6 केले को यहां पर, अ, 6 रुपए का प्रॉफिट कमा पाएंगे। लेकिन अगर 55 रुपए का प्रॉफिट कमाना है तो कहीं ना कहीं उसका दुगना 110 केले आपको बेचने होंगे। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां से सेम सीपी और एसपी के ऊपर आधारित कुछ प्रश्न देखेंगे। समान क्रय मूल्य एवं विक्रय मूल्य पर आधारित प्रश्न जो होते हैं, इसमें दो प्रकार के प्रश्न होते हैं। सबसे पहली बात, जब दो वस्तुएं बेचे जा रहे हैं कुछ इस तरीके से जिसमें किसी में एक्स प्रतिशत की प्रॉफिट हुई और दूसरे में एक्स परसेंटेज का लॉस हुआ, यानी कि जब दो वस्तुएं कुछ इस प्रकार बेची जा रही है जिसमें एक में एक्स परसेंटेज का प्रॉफिट हुआ तो दूसरे में एक्स परसेंटेज की हानि हुई, तो आपको मानना है यदि इनका क्रय मूल्य समान होगा तो इसमें ना लाभ होती है ना हानि होती है, इसका नोट करके रखिए। If CP is same then overall no profit no loss होगा। ठीक है, इसको मैं आपको नोट्स यानी कि इस लेक्चर का पीडीएफ भी आपको मैं प्रोवाइड करा दूंगा Competition Community के वेबसाइट पे, तो ये सारी चीजें आपको मिल जाएंगी वहां पे। ठीक है, सेलिंग प्राइस जो है अगर सेम है तो कहीं ना कहीं ओवरऑल हमेशा लॉस होता है, और ये लॉस कितने का होता है तो X percent, X square divided by hundred percent का। यदि विक्रय मूल्य समान होता है तो कुल एक्स स्क्वायर बटे सौ प्रतिशत का हानि ही होगा। ठीक है, तो दो केस मैं बता रहा हूं कि अगर दो व्यक-, दो वस्तुएं जिसमें से एक को एक्स परसेंट और दूसरे को एक्स परसेंट के प्रॉफिट पर, एक को एक्स परसेंट के लॉस पर बेचा गया, अगर दोनों का कॉस्ट प्राइस सेम है तो overall no profit no loss होगा, क्योंकि यहाँ कहीं ना कहीं आपका वेटेड एवरेज का फॉर्मूला लगता है। वेटेड एवरेज का मतलब डिविएशन का फॉर्मूला। तो यहाँ से अगर आप डिविएशन या वेटेड एवरेज पर लगाएँगे फॉर्मूला, क्योंकि अलग-अलग सीपी पे जब अलग-अलग प्रॉफिट लग रहा है तो कहीं ना कहीं यहाँ परसेंटेज आप डिविएशन से वेटेड एवरेज से लगा सकते हैं, ये मैंने बताया। तो अगर सेम सेम सीपी है, एक में आप एक्स परसेंट कमा रहे हो यानी प्लस एक्स हो गया, दूसरे में माइनस एक्स कमा रहे हो यानी कि माइनस एक्स परसेंट हो गया, ओवरऑल ना प्रॉफिट होता है ना लॉस होता है इस केस में, ठीक। लेकिन जब सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य सेम है तो हमेशा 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 लॉस होता है, और लॉस कितने का होता है तो X square divided by hundred percentage का लॉस होता है। तो अनटिल एंड अनलेस आपको वैल्यू ना दिया जाए, आप हमेशा यहाँ पर अगर परसेंटेज में है तो directly X square divided by hundred percentage कर लेंगे, लेकिन अगर वैल्यू में निकालने की आवश्यकता है तो वहाँ पर आपको वैल्यूज की यूज पड़ेगी। चलिए अब मैं यहाँ पर इस पैटर्न के सवाल को लेता हूँ एक एक करके। तो इस सवाल में दिया हुआ है a man purchase two pens for rupees ten each and sold one at ten percent profit and other at ten percent loss, so what is the profit percent loss percent in the entire transaction. एक आदमी ने क्या किया, दस रुपए में दो पेन खरीदे, प्रत्येक को दस रुपए में खरीदा, एक को दस परसेंट की हानि पे बेचता है, दूसरे को दस परसेंट के लाभ पे बेचता है, तो पूरे में क्या होगा, ना लाभ ना हानि, तो आप इसमें नो प्रॉफिट नो लॉस पे टिक कर सकते हैं। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि सीपी एक का दस है, दस परसेंटेज का लॉस करने का मतलब क्या है कि यहाँ पर इसमें माइनस वन कर देना क्योंकि लॉस हो रहा है, तो एसपी जो है कहीं ना कहीं नौ रुपया होगा, और दस रुपए में दूसरे पेन को जो खरीदा था उसमें दस परसेंट का प्रॉफिट करने का मतलब क्या है कि प्लस वन कर देना यानी ग्यारह में बेचना। मतलब ओवरऑल देखा जाए तो आपको यहाँ पर जो टोटल कॉस्ट प्राइस लगा बीस का, टोटल सेलिंग प्राइस भी बीस का, तो ओवरऑल क्या हुआ, ना प्रॉफिट हुआ ना लाभ हुआ। आप इस चीज को ऐसे भी देख सकते हैं कि इसका अनुपात ले लेंगे वन रेशियो वन और वेटेड एवरेज, या आप डिविएशन से भी देखेंगे तो कहीं ना कहीं आपका ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस नहीं हो रहा है। तो इस केस में जब सीपी का आपके पास रेशियो दिया हुआ है और साथ में प्रॉफिट परसेंट लॉस परसेंट दिया है तो वहाँ पे आप डिविएशन से इसको सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर अलग-अलग प्रॉफिट परसेंटेज लग रहा है अलग-अलग क्वांटिटी पे, और जहां-जहां अलग-अलग क्वांटिटीज पे अलग-अलग प्रॉफिट परसेंट लगता है तो वहाँ पे डिविएशन जरूर लगता है। डिविएशन के जरिए भी यहाँ पर जीरो वैल्यू आएगा। A man purchased two tables for rupees 700. Each was sold at loss of 7 percentage and other was sold at a profit of 11 percentage. Find the total profit or loss percentage in the whole transaction. एक आदमी ने क्या किया, एक, दो टेबल खरीदे थे, प्रत्येक को सात सौ रुपए में खरीदा था, उसने एक को ग्यारह परसेंट के लाभ पर बेचा और दूसरे को यहाँ पर सात परसेंट की हानि पे बेचा, तो ओवरऑल उसको क्या होगा, प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा, बताना है। तो मैंने अभी अभी आपको बताया सीपी जो है, जब भी आपको अलग-अलग कॉस्ट प्राइस पे, जैसे कि यहाँ पर बोला सात सौ रुपए पर आपने एक को जो बेचा वो आपको बेचा सात परसेंट के लॉस पर, यहां पर प्रत्येक को खरीदा था, परचेज था, मतलब कि यहां पर आपका जो है ना कॉस्ट प्राइस सेम दिया हुआ है। एक को सात परसेंट के हानि पर बेचा और दूसरे को हमने क्या किया, दूसरे को हमने कहीं ना कहीं ग्यारह परसेंटेज के लाभ पर बेचा। तो आपको यहां पर सेलिंग प्राइस निकालने की कोई आवश्यकता नहीं है, बस आपको यह देखना है कि यहां पर डायरेक्टली डेविएशन लगता है, मतलब एक क्वांटिटी पे इतना और दूसरे क्वांटिटी पे इतना। तो मान लेते हैं यहां से वेटेड एवरेज लगाइए या डिविएशन लगाइए, बात एक ही है। वेटेड एवरेज लगाओगे तो क्या होगा, एक मल्टीप्लाइड बाय माइनस का सात प्लस एक मल्टीप्लाइड बाय ग्यारह, ठीक है, डिवाइडेड बाय एक प्लस एक जो है दो, यानी कि टोटल कितना हुआ तो चार परसेंटेज का प्रॉफिट डिवाइडेड बाय टू, क्योंकि दो वैल्यूज है तो ओवरऑल टू परसेंट, और क्योंकि प्लस आ रहा है तो यहाँ पे प्रॉफिट हो जाएगा। क्लियर। डिविएशन से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं कि अगर एक वैल्यू में मान लेता हूं कि माइनस सेवन का लॉस हो रहा था, तो ओवरऑल डिविएशन आप देखोगे तो यहाँ पे प्लस अट्ठारह का है, और अट्ठारह कितने में, एक वैल्यू में, जो कि दो वैल्यूज में बटेगा तो यहाँ पे कहीं ना कहीं प्लस का नाइन हो रहा है। ऐसे केस में भी आप देखेंगे दो परसेंटेज वैल्यू आ रहा है, ये डिविएशन से हो गया, ये वेटेड एवरेज से हो गया। तो डायरेक्टली कॉस्ट प्राइस का रेशियो दिया अलग अलग प्रॉफिट परसेंट, तो आपको क्या करना है, वेटेड एवरेज लगाना है, ठीक है। और अगर कॉस्ट प्राइस सेम ही हो गया और साथ में दोनों के दोनों जितने का प्रॉफिट एक में हो रहा है उतने का लॉस दूसरे में हो रहा है, तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पर नो प्रॉफिट नो लॉस होगा, ठीक। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि सौ रुपए में खरीद कर सात परसेंट कम यानी नाइन्टी थ्री में बेचा, सौ रुपए में खरीद कर ग्यारह परसेंट का प्रॉफिट मतलब एक सौ ग्यारह में बेचा, तो सीपी है ये एसपी है। ओवरऑल देखोगे तो यहाँ पे कहीं ना कहीं दो सौ रुपये आएगा और इन दोनों को जोड़ने पर कहीं ना कहीं जो वैल्यू आएगा वो आएगा चार दो सौ चार रुपया। मतलब रेशियो क्या हुआ तो सौ अनुपात एक सौ दो, तो क्या हुआ यहाँ पर दो परसेंट का, दो का प्रॉफिट हुआ सौ में, और दो में सौ में जितने का प्रॉफिट होता है उसी को ही हम कहते हैं परसेंटेज, यानी दो परसेंटेज का यहाँ प्रॉफिट हुआ। इस तरीके से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अगला वैल्यू यहाँ पे देखते हैं, a person buys a plot for thirty five lakh, if he sells one fifth plot at the loss of twenty percent, half of the remaining at the loss of ten percent, to earn a profit of seven percentage in the whole transaction, how many percentage profit shall he sell the remaining part? एक व्यक्ति ने 35 लाख रुपए पर किसी भूमि के भूखंड को खरीदा था और खरीदने के बाद इसने एक चौथाई को, एक सॉरी एक पांच भाग को, यानी एक बटे पांच भाग को उसने क्या किया, बीस प्रतिशत के हानि पे दे दिया, और उसके बाद बोल रहा है और आधे को दस प्रतिशत की हानि पर बेच दिया। तो निकालना क्या है यहां पर, पूरे के लेन देन में अगर सात प्रतिशत अर्जित करना है तो शेष भाग को कितने में देना होगा। यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन करना होगा क्योंकि इंग्लिश में यहाँ पर बोल रहा है हाफ ऑफ द रिमेनिंग, तो यहाँ आधे को नहीं होगा, शेष के, यहाँ पे शेष के आधे को होगा, शेष के आधे को दस प्रतिशत की हानि पे बेचा। तो देखिए जब शेष की बात हो रही है तो मैं इस पैंतीस लाख का कोई यहां पर यूज नहीं है, मैं मान लूंगा कि क्योंकि मुझे यहां पर एक बटा पांच हिस्सा भी निकालना है और आधा हिस्सा भी निकालना है, तो मैं इनिशियल वैल्यू को दस ले लूंगा। जैसे ही मैं दस यूनिट ले लेता हूं प्लॉट को, तो इसका एक बटे पांच हिस्सा जो होता है, यानी कि इसका दो हिस्सा होता है। दो हिस्से को हमने क्या किया, दो हिस्से को हमने बेचा बीस परसेंटेज के लॉस पर, यानी यहां पर हमने माइनस ट्वेंटी परसेंटेज का लॉस किया।
साथ ही साथ हमें यहां पर दिया हुआ है दस परसेंटेज का प्रॉफिट लॉस पे बेचा, यानी इसके आधे को रिमेनिंग। देखिए अब रिमेनिंग का मतलब क्या हुआ, दो गया तो बचा कितना, आठ बचा। इस आठ के आधे को बोल रहा है, मतलब चार हिस्से को हमने क्या किया था, चार हिस्से को हमने दस परसेंट के लॉस पर बेचा था। और ओवरऑल हमें क्या करना है, ओवरऑल हमें करना है यहां पर, यानी कि पूरे के पूरे दस हिस्से में हमें लाना कितना है, सात परसेंटेज का लाभ लाना है, सेवन परसेंटेज। क्लियर? तो यही पूछ रहा है सवाल में कि रिमेनिंग को क्या किया जाए, रिमेनिंग क्या बचा, तो देखिए दस में से दो हिस्सा गया, दस में से चार हिस्सा किया तो बचा चार हिस्सा। इस चार हिस्से में क्या चाहिए यही हमें पूछ रहा है। तो सिंपल सी बात है, आप डिविएशन से इसको सॉल्व कर सकते हैं। अगर यहाँ सात है तो सात इंटू दस करोगे तो टोटल सत्तर परसेंटेज आ रहा है, यानी सत्तर परसेंटेज का ओवरऑल प्रॉफिट हमें कमाना है। दो हिस्से में जब आपने बीस परसेंट का लॉस किया, यानी ओवरऑल आपको यहाँ माइनस का चालीस परसेंट हो गया। साथ ही साथ यहाँ पे अगर आपको चार हिस्से में दस परसेंट का लॉस था, यानी यहाँ पर भी आपने चार चालीस परसेंटेज का लॉस कमा लिया। अब आप खुद ही बताइए कि आपको ओवरऑल यहाँ पर सत्तर परसेंट पे आना है और आप ऑलरेडी चालीस और चालीस अस्सी परसेंट के लॉस पे चल रहे हैं, यानी आपको कहीं ना कहीं यहाँ पर डेढ़ सौ परसेंट का प्रॉफिट होना चाहिए, तभी ना डेढ़ सौ माइनस चालीस माइनस चालीस करने पर ओवरऑल सत्तर आएगा। अब क्योंकि आपने चार हिस्सों में इतना कमाया तो एक एक हिस्से में यहां पर जो एवरेज आएगा वो आएगा एक सौ पचास डिवाइडेड बाय चार, जो कि कहीं ना कहीं हो जाएगा thirty seven point five. Thirty seven point five percentage पे आपको जो है शेष को बेचना होगा, तभी जाके ये पॉसिबल है, अन्यथा पॉसिबल नहीं है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? यहां पे अगेन हम क्या कर रहे हैं, तो यहां पर डिविएशन लगा रहे हैं। डिविएशन कैसे लग रहा है, मैंने देखा कि एक चौथ एक पांच हिस्सा जो है, एक बटे पांच हिस्सा दो है, और क्योंकि दस यूनिट मैंने माना है ओवरऑल, और दो यूनिट पे बीस परसेंट का लॉस हो रहा है, यानी दो इंटू बीस करोगे तो कहीं ना कहीं एवरेज का काम करता है क्वांटिटी का, तो चालीस परसेंट हो गया यहाँ पे। और चार में, चार हिस्से में तो दस परसेंट का लॉस है, यानी कहीं ना कहीं फिर से चालीस परसेंट का लॉस। ओवरऑल दस में सात परसेंट कमाना है प्रॉफिट, तो सत्तर परसेंट प्रॉफिट आना चाहिए। तो अगर बताइए सत्तर परसेंट प्रॉफिट चाहिए आपको, ऑलरेडी अस्सी परसेंट लॉस में चल रहे हो, तो यहाँ पे डेढ़ सौ परसेंट प्रॉफिट जोड़ने पर ही तो यहाँ पर सत्तर आएगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं डेढ़ सौ परसेंट चार यूनिट पे था, तो इसको डेढ़ सौ बटा चार करने पर कहीं ना कहीं आपका परसेंटेज आ जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये तो हो गए वो सवाल जिसमें कहीं ना कहीं हम यहाँ पर कुछ ऑब्जेक्ट्स का रेशियो में दिया हुआ था, लेकिन कॉस्ट प्राइस का रेशियो दिया था। अब हम देखते हैं सेलिंग प्राइस में इस तरीके के सवाल को क्या करना है। A shop owner sells two objects at the same price. On one he makes 20% profit, other he he loses 20%. Find the overall gain और loss percentage in the whole transaction. एक दुकानदार जो है किसी कीमत को दो वस्तुओं में बेचता है, यानी एक ही कीमत पर, एक ही कीमत पर जो दो वस्तुओं को बेची जा रही है, यानी कि दोनों का अब सेलिंग प्राइस इक्वल है। साथ में बोल रहा है बीस परसेंट लाभ कमाता है एक में, बीस परसेंट नुकसान कमाता है दूसरे में, तो पूरे लेन देन में क्या होगा, तो हमेशा लॉस होगा। और इस लॉस का वैल्यू क्या होता है, इसका स्क्वायर कर देना, बीस स्क्वायर कर देना, बटे में सौ करके इतना प्रतिशत, मतलब चार सौ बटा सौ करोगे तो चार प्रतिशत की हानि हो जाएगी, यहाँ पर फोर परसेंटेज का लॉस होगा। ए जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर, समझ में आ गया ये बात? चलिए अब मैं आपको यह बता देता हूं ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है, उसके पीछे की कहानी भी मैं आपको बता दूंगा, रेशियो से इसे कैसे सॉल्व करना है। तो सबसे पहली बात आपको समझना है कि 20% का प्रॉफिट का मतलब क्या होता है और 20% का लॉस का मतलब क्या होता है। जब भी 20% आपको दिखा, एक केस में प्रॉफिट हम ले रहे हैं, एक केस में लॉस हम ले रहे हैं, तो सीपी और एसपी का मतलब क्या है। सीपी का मतलब यानी कि अगर 1/5 होता है 20% का मतलब, तो यहां पर सीपी एसपी का रेशियो 5:6 होता है प्रॉफिट वाले केस में, क्योंकि 5 के बाद आप 1 जोड़ोगे प्रॉफिट को तो यहां पर 6 आएगा सी, एसपी। लेकिन लॉस के केस में जब 5 का आपका क्रय मूल्य है तो लॉस 1 यूनिट का होगा और लॉस 1 यूनिट का होने का मतलब कहीं ना कहीं यहां पर आपका 4 बनेगा। लेकिन सवाल में जो कंडीशन दिया है वो पूरी तरह से यहां सेटिस्फाइड नहीं है। सवाल में दिया है कि दोनों को समान वस्तु पे समान मूल्य पर बेचा जाता है, सेल्स। यदि एक ही कीमत पर आप दोनों को बेच रहे हैं तो क्या यह रेशियो बैलेंस्ड है? एक में आपकी बेचने वाली कीमत 6 आ रही है, एक में आपकी बेचने वाली कीमत कहीं ना कहीं 4 आ रही है, तो कहीं ना कहीं इसको बैलेंस करना पड़ेगा। तो 6 और 4 का एलसीएम होता है 12, मुझे इसे 12 बनाना होगा और 12 बनाने के लिए यहां 2 गुना तो यहां पे भी 2 गुना करना होगा और यहां पे 3 गुना तो यहां पर भी 3 गुना। अब ये भी कहीं ना कहीं 12 बन गया, ये भी कहीं ना कहीं 12 बन गया, मतलब ये दोनों रेशियोज बैलेंस्ड है पूरी तरह से, यानी 20% प्रॉफिट 20% लॉस भी हो रहा है, साथ ही साथ दोनों का विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस सेम है, 12-12 रुपया का है। तो देखिए अगर ये 12 रुपया हो गया तो समझिए इसको ये टोटल 12 रुपया हो जाएगा, ये भी 12 रुपया हो गया, तो खरीदने वाला दाम यहां पे कहीं ना कहीं 10 रुपया है और यहां पे कहीं ना कहीं 15 रुपया है। ओवरऑल जब मैं टोटल करूंगा, इसे टोटल करूंगा तो टोटल कॉस्ट प्राइस आ जाएगा 10 प्लस 15 यानी 25 रुपया कॉस्ट प्राइस। इन दोनों को जोड़ूंगा तो कहीं ना कहीं 24 रुपया हमारा सेलिंग। तो अब आप खुद ही बताइए कि 25 में खरीद कर 24 पे बेचा जाए तो क्या होगा? तो लॉस होगा। कितने का लॉस? एक का लॉस हो रहा है 25 में, मल्टीप्लाइड बाय 100 कर लीजिए, तो ओवरऑल क्या हुआ, 4% का आपको यहाँ पे हानि हो रहा है। तो ए अगेन, अगेन ए इसका सही उत्तर है, ठीक है। तो ये अप्रोच भी आपको जानना जरूरी है क्योंकि कभी-कभी वैल्यूज अलग हो जाते हैं, यानी कि आपको यहाँ 20% और पच्चीस पर, 20% के अलावा कुछ और दे दे, जैसे 20% का प्रॉफिट और 25% का नुकसान, तब आप फंस जाओगे, तब तो आपका एक्स स्क्वायर बटा सौ प्रतिशत का जो फॉर्मूला है कि लॉस ही होगा हमेशा, वो तो फेल हो गया। तो ऐसे कंडीशन में आपको ये बेसिक अप्रोच जानना जरूरी है, इसलिए मैंने यहां पर इस चीज को भी बता दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Two articles are sold for one, uh, two thousand, sorry, nine thousand seven twenty each. On one he gains 8% and on the other he loses 10%. Then what is the overall gain or loss? देखिए यहां पर दो वस्तुएं हैं, दोनों को प्रत्येक 9720 रुपए पर बेचा जाता है, बेचा जा रहा है, यानी प्रत्येक को नौ सौ, नौ हजार सात सौ बीस रुपए पर बेचा, बेचा गया। उनमें से एक पर 8% का लाभ तो दूसरे पर दस प्रतिशत की हानि हो रही है। आपको बताना है विक्रेता को मिलाकर कुल कितना लाभ अथवा हानि हुई। तो लॉस हुआ कि गेन हुआ, और लॉस हुआ गेन हुआ तो कितने का लॉस हुआ कितने का गेन हुआ, ये हमें निकालना है। यानी कहीं ना कहीं जब रुपीस पे वैल्यू निकालना है, जब रुपीस पे वैल्यू निकालना है तो हमें अब इसका जो है यूज जरूर होता है, इसका यूज हमें करना पड़ेगा यहां पर, क्योंकि रुपीस पे बातें चल रही है। तो देखिए एक बार हमें क्या करना है, एट परसेंटेज का प्रॉफिट कमाना है। तो इस केस में आप जानते हैं सीपी और एसपी का रेशियो क्या होता है, मतलब सौ रुपया मेरा कॉस्ट प्राइस तो एक सौ आठ रुपया मेरा सेलिंग प्राइस, ठीक। दूसरे केस में दस परसेंटेज का हानि कमाना है, तो दस परसेंटेज का हानि का मतलब है सौ रुपया कॉस्ट प्राइस तो नब्बे रुपए सेलिंग प्राइस। लेकिन क्या ये बैलेंस्ड है? परसेंटेज वाइज बैलेंस है, लेकिन ये कंडीशन बैलेंस तो नहीं हुआ ना कि दोनों को इतने बराबर पे सोलह मतलब कि सोल्ड किया गया, नौ हजार सात सौ बीस रुपए पे इसको भी बेच रहे हो इसको भी बेच रहे हो, लेकिन यहां अगर आप रेशियो को गौर से देखेंगे तो यहां एक सौ आठ यहाँ नब्बे, तो ये तो गलत बात है। मतलब इसको कहीं ना कहीं हमें बैलेंस करना है। अब मेरे दिमाग में ये चल रहा है कि मैं इस नौ को एक सौ आठ बना सकता हूं बारह से मल्टीप्लाई करके, तो मैं क्या करूंगा, पहले दोनों तरफ जीरो हटा देते हैं, क्योंकि दस अनुपात नौ में भी कहीं ना कहीं दस परसेंट का लॉस होता है। इसके बाद मैं क्या करूंगा, इसमें बारह मल्टीप्लाई करूंगा, इसमें बारह मल्टीप्लाई किया तो इसमें भी बारह मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि बारह इंटू नौ जो है कहीं ना कहीं एक सौ आठ होता है। तो दूसरे वाले का मैंने अनुपात को थोड़ा सा चेंज किया कि हम इसको एक सौ बीस में खरीद कर, एक सौ बीस में खरीद कर, वन ट्वेंटी में खरीद कर हम क्या कर रहे हैं, बेच रहे हैं इसको एक सौ आठ में, यानी कहीं ना कहीं दस परसेंटेज के लाभ, अ, मतलब दस परसेंटेज का लॉस भी हो रहा है एक में, आठ परसेंटेज का प्रॉफिट भी हो, हो रहा है एक में, और ओवरऑल आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं यहां पर सेलिंग प्राइस एक सौ आठ, एक सौ आठ। अब सवाल ऑलमोस्ट कंप्लीट है, दोनों को जोड़ने पर दो सौ बीस रुपया हो गया टोटल लागत मूल्य, इन दोनों को जोड़ने पर कहीं ना कहीं दो सौ सोलह रुपया हो गया टोटल आपका विक्रय मूल्य। तो आप बताइए खुद कि दो सौ बीस में खरीद कर दो सौ सोलह में बेचोगे तो प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा? लॉस होना चाहिए, क्योंकि आप यहां पर कहीं ना कहीं लॉस कमा रहे हैं, कम बेच पर, कम, कम रेट पर बेच रहे हो, ज्यादा रेट पे खरीदे तो कहीं ना कहीं लॉस होगा। अब गेन वाले को मैं हटा देता हूं, गेन तो नहीं हो रहा है ना, गेन हो रहा है। अब आप इसमें फंस जाएंगे कि तीन सौ साठ रुपए का लॉस, तीन सौ अस्सी रुपए का लॉस। उसके लिए आपको बताना है कि ये एक सौ आठ जो है वो नौ सात दो जीरो के बराबर है, ये वाला एक सौ आठ भी कहीं ना कहीं नौ सात दो जीरो के बराबर है। और ओवरऑल क्या हुआ, ओवरऑल हानि जो हुई वो कहीं ना कहीं चार यूनिट का हुआ, तो आपको चार यूनिट का वैल्यू निकालना है। तो अगर एक सौ आठ बराबर इतना है तो चार यूनिट का मान बताइए कितना हो जाएगा। ये हमने कई बार कर लिया, ये होता है nine seven two zero divided by एक सौ आठ मल्टीप्लाइड बाय चार, तो एक सौ आठ का लगभग नौ गुना ही है, नब्बे गुना, तो कहीं ना कहीं तीन सौ साठ रुपए का आपका लॉस हो रहा है। तो ए जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आ गया। यहां पर सेम सेम वैल्यू है तो एक सेकंड का सवाल है जब सेलिंग प्राइस सेम है, लेकिन अगर सेम वैल्यू नहीं है तो भी कहीं ना कहीं आप इसको तीस सेकंड से एक मिनट तक के बीच में इसको कर सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन आपने कितने अच्छे से प्रैक्टिस किया इन सारी चीजों को। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला सवाल है, total price of objects are 1530, one is sold at 20% profit and another is sold for 25% loss. There is no profit, no gain in the whole transaction. Then what is the cost price of each object? दो वस्तुओं को कुल हमने इतने रुपया पर खरीदा था, 1530 रुपए पर। एक को 20% के लाभ पर बेचा गया, दूसरे को 25% की हानि पर बेची गई। पूरे लेन देन पर कोई लाभ या हानि नहीं हुई, तो दोनों वस्तुओं की लागत मूल्य क्या है ये बताना है। तो देखिए सिंपल है, मैं इसको दो तरीके से बताऊंगा, एक एलिगेशन से बताऊंगा आपको और एक विदाउट एलिगेशन बताऊंगा। तो पहले मैं आपको विदाउट एलिगेशन बता देता हूं कि सपोज करिए कि एक्स पे एक को खरीदा, वाई पे दूसरे को बेचा और यहां पर 1530 हुआ। और एक में क्या हो रहा है, एक में हमें हो रहा है 20% का प्रॉफिट, यानी यहां 20% का प्रॉफिट हो रहा है। दूसरे वाले में क्या हो रहा है, तो 25% का नुकसान हो रहा है। आपको बताना है दोनों का लागत मूल्य क्या है। देखिए सबसे पहली बात, अगर यहां पर overall no profit no loss वाला केस है तो आपको ये समझना होगा नो प्रॉफिट नो लॉस का मतलब एक में जितना प्रॉफिट कमाए दूसरे में उतना ही लॉस होगा। तो एक में प्रॉफिट कितना हुआ, 20% हुआ एक्स का, मतलब एक्स का जो 20% है ये हमारा प्रॉफिट हो गया, और वाई का जो कहीं ना कहीं 25% है ये हमारा क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। मतलब कहीं ना कहीं जो रेशियो है वो रेशियो आप निकाल सकते हैं परसेंटेज परसेंटेज को काट के। 20 से काटोगे 5 को तो यहां पर 4 आएगा, यहां पे कहीं ना कहीं 5 आएगा। मतलब अनुपात कितना हो गया, x बटा पांच बराबर y बटा चार, मतलब पांच अनुपात चार में ये दोनों वैल्यूज है। तो इससे आप डायरेक्टली निकाल सकते हैं कि x का मान जो होगा वो हो जाएगा पांच डिवाइडेड बाय पांच प्लस नौ, यानी फाइव बाय नाइन हो जाएगा टोटल का, और y का वैल्यू जो है वो कहीं ना कहीं फोर बाय नाइन हो जाएगा टोटल का, और टोटल वैल्यू है कितना, तो 1530 है। और 1530 देखते साथ समझ में आता है कि ये 17 गुने हो रहा है, मतलब 850 जो है ये एक वैल्यू होगा, और यहां पर सत्रह मतलब नौ सौ पचास, पंद्रह सौ तीस है, 1530 को 9 से काटने पर कहीं ना कहीं आपका ये 17 गुने ही होगा, क्योंकि 17 गुने 9 जो है वो 153 होता है। और इसको भी जब मल्टीप्लाई करेंगे तो कहीं ना कहीं 680 और ऊपर वाले वैल्यू का 850 आएगा। क्लियर? तो बी जो है सवाल का सही उत्तर होना चाहिए। आशा करता हूं ये भी आपको समझ में आया होगा। ये एक इंपॉर्टेंट पैटर्न है। अब देखिए मैंने आपको जैसे कि बताया, मैं आपको इसको एलिगेशन से भी सॉल्व करके बताऊंगा, तो एलिगेशन से भी बहुत ही आसान सॉल्यूशन है इसका, समझ लीजिए इस बात को। तो यहां से मैं कुछ चीजों को हटा देता हूं, जैसे कि इस पार्ट को मैं हटा देता हूं, ठीक। जैसे ही मैं इस पार्ट को हटाऊंगा, यहां से आपको समझना होगा कि overall no profit no loss का मतलब 0% प्रॉफिट, और जब भी एवरेज देखते हैं तो एक वैल्यू एक से बड़ा होता है तो दूसरे से छोटा होता है, तो 20% से छोटा है लेकिन माइनस के 25% से कहीं ना कहीं 0% का प्रॉफिट कहीं ना कहीं बड़ा है। तो एक तरफ क्या लिखेंगे, 20 माइनस जीरो जो कि 20 आ जाएगा, और दूसरे तरफ 0 माइनस माइनस 25 लिखोगे तो कहीं ना कहीं प्लस 25 हो जाएगा। अनुपात निकालेंगे तो फिर से कितना आया, पांच अनुपात चार आया कि नहीं आया। एक्स अनुपात वाई जो है, एक्स अनुपात वाई जो है कहीं ना कहीं पांच अनुपात चार ही है, तो कहीं ना कहीं 850 और 680 ही इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, यहाँ दिया है two chairs were bought for 2000, first was sold at 20% profit and the second was sold at 25% profit. If the first is sold for 25% profit and the second is sold for 20% profit, there would be a profit of rupees 10 more, 12 more. What is the difference between the cost price of the chair? मतलब देखिए यहां पे क्या है आपको बताना है, दो कुर्सियां हैं, दो कुर्सियों में से जो खरीदी गई वो 2000 रुपए पर खरीदी गई। पहले कुर्सी को और दूसरे कुर्सी को जब बेचा जाता है तो कहीं ना कहीं 20% का लाभ होता है, और यानी कि पहली कुर्सी को 20% के लाभ और दूसरे कुर्सी को 25% के लाभ पर बेच दिया जाता है। लेकिन बोल रहा है यदि पहले कुर्सी को हम क्या करेंगे 25% के लाभ पर बेचेंगे, दूसरे को 20% के लाभ पर बेचेंगे, तो कहीं ना कहीं आपको 12 रुपए ज्यादा मिलते हैं। तो दोनों कुर्सियों के क्रय मूल्य का अंतर ज्ञात करना है। देखिए ये सवाल जो है, इस सवाल से बहुत सारे सवाल बनाए जा सकते हैं। तो पहले तो मैं आपको इसका सॉल्यूशन बता देता हूं और फिर यह भी बताऊंगा कि इस सवाल में क्या-क्या सवाल और बन सकते हैं। सबसे पहली इंफॉर्मेशन जो आपको दिया हुआ है वो ये दिया हुआ है कि x प्लस वाई, यानी कि दोनों कुर्सियों को अगर मैं x और y मान लूं तो इसका टोटल दाम 2000 रुपया दिया हुआ है। अब बोला कि आपने इसको 25% के प्रॉफिट पर बेचा और दूसरे को 20% के प्रॉफिट पे बेचा, तो आपको यहां पर कुछ लाभ हुआ, उसका वैल्यू नहीं दिया है। लेकिन यह कहा है कि पहले को 25% के बजाय, पहले को 25%, अच्छा ठीक है, पहले को 20% दिया था ना, चलिए इसको उल्टा कर लेते हैं, ये 20 है, पहले को 20% के प्रॉफिट, दूसरे को 25% के प्रॉफिट पर बेचा गया था फर्स्ट कंडीशन में। सेकंड कंडीशन में बोल रहा है कि अगर इसके बजाय आप ऐसा करें कि यहां 25% का प्रॉफिट ले लें x का और यहां पे कहीं ना कहीं आप 20% का प्रॉफिट ले लें y का, तो आपको यहां पर 12 रुपए ज्यादा मिलते हैं। कितना रुपए ज्यादा मिलता है? 12 रुपए ज्यादा मिलता है। मतलब यदि मैं इसको डिफरेंस ले लूं, यानी पहले वाले का डिफरेंस ले लूं दूसरे वाले से, तो कहीं ना कहीं कितना बचेगा, यहां पे बचेगा, ये x का है, ये भी x का है, ठीक है, ये, ये y का है, ये भी y का है, इतना प्लस में है, इतना प्लस में। तो मैं दूसरे वाले में से पहले को माइनस करूं तो कहीं ना कहीं बचेगा 5% किसका, x का। 20 में से 25 माइनस करोगे तो माइनस का 5% आएगा y का, और इसका जो टोटल वैल्यू है वो कितना है, 12 है। और 5 परसेंटेज का मतलब क्या होता है, 1/20 होता है। मतलब कहीं ना कहीं मैं 5 परसेंटेज को कॉमन निकाल लूं इसमें से, दोनों में से, तो डायरेक्ट x माइनस वाई का वैल्यू 5 परसेंटेज कॉमन निकलेगा तो 1/20 आ जाएगा। तो यहां से आपके पास दो इक्वेशन है, एक तो है भाई x प्लस वाई का वैल्यू जो कि है 2000, पहला वाला इक्वेशन, और यहां से आपका एक नया इक्वेशन निकल के आ गया जो कि x माइनस वाई का वैल्यू जो कि है यहां पर 240 रुपया। तो आपको तो यहीं पर सोल्यूशन रुक गया कि यहाँ पे आपको डिफरेंस निकालना था, दोनों चेयर के अंतर निकालना था, तो डायरेक्टली आप ये निकाल सकते थे कि इन दोनों का अंतर जो है 240 है, ठीक है। लेकिन इस पैटर्न में आप चौकन्ना रहिए कि इससे बहुत सारे पैटर्न सवाल बन सकते हैं कि ये भी पूछा जा सकता है एक्स का दाम बताइए, वाई का दाम बताइए। तो दो वेरिएबल दो इक्वेशन है, कई तरीके से आप इसका एक्स और वाई का वैल्यू निकाल सकते हैं। दोनों को जोड़ के आधा करोगे तो बड़ा वैल्यू, दोनों को घटा के आधा करोगे तो छोटा वैल्यू आ जाएगा, ठीक। चलिए आशा करता हूं ये सवाल समझ में आया होगा और इससे आप ये भी समझोगे कि इस तरह के पैटर्न के सवाल में और क्या-क्या सवाल बन सकते हैं।
A village trade fair buys a horse and a camel for rupees 66,000. He sold the horse at a profit of 30% and the camel at a loss of 10%. If he sold both the animals at the same price, then the cost price of the cheaper animal is how much? एक गांव में एक मेला था जिसमें घोड़ा और ऊंट का दोनों को मिलाकर इतना रुपये में खरीदा गया था। घोड़े को 30% के लाभ पर और ऊंट को 10% की हानि पर बेच दिया गया। तो बताना है क्या है, उसने यदि उसने दोनों जानवरों को समान मूल्य पर बेचा तब सस्ते जानवर का लागत मूल्य क्या है बताना। मतलब देखिए यहां पर दो एनिमल्स हैं, क्या है तो एक हॉर्स है दूसरा कैमल है। इन दोनों में का जो टोटल दाम खरीदने का है वो है 66,000 रुपया, ये दिया हुआ है। अब घोड़े को 30% के लाभ पर बेचता है, मतलब इसमें हम क्या करते हैं प्लस 30% बेचने के बाद इसको बेचा जाता है। दूसरी बात, कैमल को हम यहां पर 10% कम करके बेचा जाता है। अब देखिए इस सवाल में बोला गया है कि दोनों को if he sold both the animals at the same price, मतलब जब यहां पर बोला जा रहा है कि इन दोनों को बेचने का दाम सेम है, तो अब हम यहां पे हॉर्स का 30% बराबर कैमल का 10% नहीं करेंगे। ये हमने यहां पर किया था इस कंडीशन में जहां पर आपने नो प्रॉफिट नो लॉस था, क्योंकि जितने का प्रॉफिट एक में कमा रहे हो तो इसका 20% दूसरे के 10% के 25% के बराबर है। लेकिन इस सवाल में जो है, इस सवाल में क्या दिया गया, इस सवाल में दिया गया है कि आपने जितने प्राइस पर इसको बेचा उतने प्राइस पे आपने इसको बेचा। अब जब कॉस्ट प्राइस की बात होती है तो कॉस्ट प्राइस अपने आप में 100% होता है। इसको 30% से बढ़ाने का मतलब है कि हॉर्स का कितना कर देना, 130% कर देना। ये क्या है, हॉर्स का विक्रय मूल्य है, यानी इतने पे आपने घोड़े को बेचा उसके 130% पे, और ऊंट को कितने पे बेचा, 10% कम पे, यानी कि ऊंट को आपने 90% दाम पे बेचा, तो कहीं ना कहीं हानि पे बेचा। अब आपको क्या बताना है, आपको बताना है सस्ते वाले जानवर का प्राइस, तो ये परसेंट परसेंट जीरो जीरो कट जाएगा, तो एच बटा नौ, एच बटा नौ बराबर है सी बटा तेरह। अब आप खुद ही बताइए सस्ता एनिमल कौन सा है, सस्ता एनिमल घोड़ा है और हॉर्स का दाम कितना है तो 9 है, बटे में 9 प्लस 13 करोगे तो 22 आएगा, मल्टीप्लाइड बाय कितना तो 66,000। 66,000 को अगर 22 से काटोगे तो यहाँ 3,000 आएगा, मतलब हॉर्स का जो दाम है वो कितना है 27,000 है, 27,000 रुपया है। तो कहीं ना कहीं सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा यहां से। क्लियर है, यहां पर समझ में आ गए 45 नंबर का सवाल। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, two tables were sold for 1710. First is sold at 10% loss and the second at 25% profit. If the cost price of the first table is equal to the selling price of the second table, then find the overall profit और लॉस परसेंटेज। दो टेबलों को इतने रुपए में बेचा जाता है, यानी कि 1710 पर बेचा गया। पहले टेबल का क्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य है दूसरे वाले का। पहले को 10% की हानि पर बेच रहे हैं तो दूसरे को हम 25% के लाभ पर बेच रहे हैं, तो कुल मिलाकर लाभ या हानि कितने की हुई ये हमें बताना है।
तो देखिए अब यहां से समझना है, ये रेशियो का ही खेल है पूरा का पूरा कि आपको यहां रेशियो बैलेंस करना है। पहले वाले का जो क्रय मूल्य कॉस्ट प्राइस है दूसरे वाले के विक्रय मूल्य के बराबर होना चाहिए। तो पहले वाले में क्या था, तो दस परसेंटेज की लॉस थी। दस परसेंटेज का लॉस होने का मतलब सीपीएसपी का जो रेशियो बन जाता है वो बन जाता है दस अनुपात नौ का। यानी अगर आप दस परसेंट के फ्रैक्शन की बात करेंगे तो एक बटा दस होता है, जिसमें से दस प्रतिशत के लॉस का मतलब दस परसेंटेज का जो फ्रैक्शनल वैल्यू अगर एक बटा दस है, मतलब दस में खरीदे, एक का नुकसान कमाया तो नौ रुपए में बेच दिए, ठीक। दूसरे वाले कंडीशन में बोला गया पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट। अगर हम इसे पच्चीस परसेंट के प्रॉफिट पर बेच रहे हैं तो पच्चीस परसेंटेज का मतलब आप लोग जानते हैं, पच्चीस परसेंटेज का मतलब पच्चीस बटा सौ यानी एक बटा चार होता है। अगर प्रॉफिट हो रहा है यानी चार में खरीदा, एक का लाभ कमाया तो यहां पर पांच आ जाएगा कहीं ना कहीं। अब दोनों में इक्वल क्या है उसके ऊपर थोड़ा ध्यान देंगे। यहां पर कॉस्ट प्राइस जो है ये बराबर है पहले वाले का, दूसरे वाले के सेलिंग प्राइस के बराबर। तो क्या यहां पर रेशियो बैलेंस्ड है पूरी तरह से? परसेंटेज वाइज तो बैलेंस्ड है कि कहीं ना कहीं दस परसेंट का नुकसान पहले में हो रहा है तो दूसरे में पच्चीस परसेंटेज का प्रॉफिट हो रहा है, लेकिन ये बैलेंस नहीं है कि पहले वाले का कॉस्ट प्राइस बराबर दूसरे वाले का सेलिंग प्राइस। तो इसको इक्वल करना है तो मुझे कहीं ना कहीं इसमें मल्टीप्लाइड बाय टू करना होगा, क्योंकि यहां दस है तो यहां भी दस होना चाहिए, और क्योंकि ये रेशियो है तो दूसरे वाले में दो मल्टीप्लाई किया तो पहले वाले को कैसे छोड़ सकते हैं। मतलब आपने इसको आठ पे खरीदा और आपने इसको बेचा कितने पर, तो कहीं ना कहीं दस पर बेचा। अब आप देख पा रहे होंगे कि आपका रेशियो पूरी तरह से बैलेंस्ड है, ना सिर्फ परसेंटेज वाइज बट इस कंडीशन के वाइज भी कि पहले वाले का जो कॉस्ट प्राइस है, पहले वाले का कॉस्ट प्राइस जो है वो दूसरे वाले के सेलिंग प्राइस के बराबर है। अब सवाल को थोड़ा सा ध्यान देंगे कि दोनों का कंबाइंड विक्रय मूल्य जो था वो इतना था, तो ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस कितना हुआ ये निकालना। तो कंबाइंड यदि कर लें दोनों को, यानी मैं अगर दोनों के विक्रय मूल्य को टोटल कर लूं तो कहीं ना कहीं नौ प्लस दस यानी उन्नीस यूनिट का वैल्यू जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है रुपीज वन सेवन वन जीरो, उन्नीस यूनिट का वैल्यू इतना दिया हुआ है, ठीक। और आपको क्या निकालने को कहा जा रहा है, आपको निकालने को कहा जा रहा है कहीं ना कहीं इसका ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस। तो ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस की बात करें तो कॉस्ट प्राइस अगर जोड़ा जाएगा तो दस प्लस आठ यानी कि अट्ठारह हो जाएगा, और कहीं ना कहीं यदि मैं इन दोनों को जोड़ूं नौ प्लस दस को जोड़ूं तो उन्नीस आ जाएगा। मतलब अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं एक यूनिट का प्रॉफिट हो रहा है। और आप बताइए एक यूनिट क्या है, उन्नीस गुने नौ करने पर आता है, मतलब एक यूनिट जो होगा वो हो जाएगा one seven one zero divided by नौ, उन्नीस, यानी कि कहीं ना कहीं नब्बे होगा, ये नब्बे सॉरी नाइनटी रुपीज का प्रॉफिट होगा, ठीक। क्योंकि उन्नीस इंटू नौ करने पर एक सौ इकहत्तर होता है, यानी कि नब्बे गुना हो रहा है यहाँ पर, एक यूनिट जो है वो नब्बे है। और कहीं ना कहीं आपने यहाँ टोटल जो पैसा जो कमाया वो यानी गवाया आपने अट्ठारह रुपए, अट्ठारह रुपए में आपको टोटल पैसा गया आपका और आपने कमाया उन्नीस, यानी एक यूनिट का प्रॉफिट हो रहा है, एक यूनिट का वैल्यू नब्बे रुपए।
यानी ओवरऑल हमें लाभ, लाभ हो रहा है तो यहाँ पर नब्बे रुपए। तो और कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है सवाल, लेकिन यहाँ पर जस्ट नाइन्टी रुपीज आपको टिक करना है क्योंकि ओवरऑल प्रॉफिट हो रहा है। सवाल में प्रॉफिट भी पूछ सकता है, तो वो आप यहाँ से डिटरमाइन करेंगे कि कम में खरीदा ज्यादा में बेचा तो नब्बे रुपए का प्रॉफिट होगा। अ मिल्कमैन सेल्स, अगला सवाल देखेंगे। A milkman sells ten percent profit milk and ten percent profit. He also mixes one litre of water with every ten litres of pure milk. So what is his pure percentage of, what is his profit percentage? दूध वाला जो है कहीं ना कहीं दस रुपए का लाभ पर बेचता है सामानों को, अपने दूध को। साथ में बोल रहे हैं नौ लीटर के दूध के साथ वो एक लीटर का पानी मिलाता है, तो कहीं ना कहीं उसका लाभ प्रतिशत क्या है ये बताना। देखिए सिंपल सी बात है कि अगर मैं यहां पर दस रुपया बोलूं और कहूं कि मैं इसको दस परसेंट के प्रॉफिट पे मैं बेच रहा हूं, तो कहीं ना कहीं मुझे यहां पर ग्यारह रुपये मिलेगा। ये कॉस्ट प्राइस है तो सेलिंग प्राइस। लेकिन जब मैं सामान बेचने जाऊंगा तो अगर मैं यहां पर दस लीटर मिक्सचर की बात करूं और यहां पर भी दस लीटर मिक्सचर की बात करूं, तो मिक्सचर में पैसा जब आएगा तो पूरा का पूरा एक सौ दस रुपया ही आएगा, यानी एक सौ दस रुपया आएगा, क्योंकि दस लीटर मिक्सचर में अगर मेरा ग्यारह रुपए प्रति लीटर है तो पैसे तो एक सौ दस रुपए आएंगे। लेकिन जब यहां पर कॉस्ट प्राइस की बात हो रही है तो पैसा यहां पर आपको पानी खरीदने पर नहीं देना पड़ेगा। इसमें मिक्सचर में आपको समझना है कि नौ लीटर दूध है तो नौ मल्टीप्लाइड बाय दस करोगे तो नब्बे का जो है हमारा क्रय मूल्य लगेगा और ओवरऑल हमारा जो कहीं ना कहीं प्रॉफिट हो जाएगा वो ट्वेंटी यूनिट्स का होगा, ठीक, क्योंकि आपको जो आ, सेलिंग प्राइस है वो एक सौ दस है और कॉस्ट प्राइस केवल नब्बे का लग रहा है, क्योंकि भले यहाँ पर दस लीटर का मिक्सचर है लेकिन उस दस लीटर में केवल नौ लीटर पानी है और बाकी एक लीटर, सॉरी नौ लीटर दूध है, एक लीटर पानी है, तो एक लीटर पानी का क्रय मूल्य नहीं लगेगा, केवल और केवल क्रय मूल्य दस का जो है वो आपके नौ लीटर पे लगेगा, यानी नब्बे पे खरीद के इतने पर बेच रहे हो, तो कहीं ना कहीं आपको twenty two two by nine percentage का प्रॉफिट होगा, क्योंकि हम ये जानते हैं परसेंटेज प्रॉफिट निकालना जो कि होता है बीस बटे नब्बे मल्टीप्लाइड बाय सौ, तो दो बटे नौ, एक बटे नौ का मतलब ग्यारह, एक बटा नौ होता है, तो यहां पर दो बटे नौ का मतलब twenty two, two by nine percentage का आपको प्रॉफिट हो जाएगा overall. Clear, D is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ दिया हुआ है a man purchase two earphones A and B at a total cost of one thousand one hundred seventy. He sells A at twenty percent profit and B at twenty five percent loss and gets the same selling price for both the articles. What are the, what is the selling price of, यहाँ पे what is होगा, what is the selling price of cheaper earphone. ठीक है, यहां से आपको बताना है कि सबसे पहली बात समझिए कि आपने दो, एक आदमी ने दो ईयरफोन खरीदे ए और बी, जिसका कुल लागत मूल्य एक हजार एक सौ सत्तर रुपया है, तो ए प्लस बी जब जोड़ा जाए तो कुल कितना आ रहा है, एक हजार एक सौ सत्तर रुपया आ रहा है, ये उसका कुल लागत मूल्य है। बीस प्रतिशत के लाभ पर ए को बेचा गया, दूसरे को हमने यहाँ पर क्या किया, पच्चीस परसेंट के हानि पर बेचा, तो कहीं ना कहीं दोनों ईयरफोन का विक्रय मूल्य सेम है, तो सस्ते वाले का आपको बताना है कि क्या प्राइस होगा। तो इसको रेशियो से भी बता दूंगा मैं आपको, और चाहे तो आप डायरेक्टली भी सॉल्व कर सकते हैं कि अगर यहां पर आपका बीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है ए में 20% का प्रॉफिट और दूसरे वाले में हानि हो रही है 25% की, तो कहीं ना कहीं इन दोनों का विक्रय मूल्य सेम है, विक्रय मूल्य सेम है, तो ए का 120%, ए का 120% जो है किसके बराबर है, तो बी के 75% के बराबर है, 75% के बराबर है। तो परसेंटेज परसेंटेज कट जाएगा, यहां से परसेंटेज परसेंटेज कट जाएगा, 15 से काटोगे तो यहाँ 8 आएगा, ये 15 से कटेगा 5 बार, यानी ए बटा 5 बराबर है बी बटा 8, ऐसा लिख सकते हैं। अब आप खुद बताइए सस्ता कौन सा है, सस्ता ये 5 वाला है, तो ए बराबर हो जाएगा पांच बटे पांच प्लस आठ यानी 13, और टोटल वैल्यू जो है वो कहीं ना कहीं 1170 है। अगर 13 से काटोगे तो यहाँ 90 आ रहे हैं, यानी 450 रुपया, 450 रुपया जो है कहीं ना कहीं सस्ते वाले ईयरफोन का दाम है। ये एक तरीका हो गया कि अगर सेलिंग प्राइस सेम है तो इस तरीके से हमें सॉल्व करना है। इस तरीके का प्रश्न हमने पहले भी देखा था। अब देखिए रेशियो से भी मैं आपको बता के रखता हूं कि रेशियो अप्रोच इसका कैसा होगा। देखिए सबसे पहली बात आप समझिए कि अगर यहां पर 20% का प्रॉफिट है और 25% का नुकसान है, तो 20% का प्रॉफिट का मतलब होता है फाइव रेशियो सिक्स, और 25% का नुकसान होता है कहीं ना कहीं फोर रेशियो थ्री। तो ये सारी चीजें हम बहुत बार देख चुके हैं, लेकिन सेलिंग प्राइस दोनों का सेम है, तो कहीं ना कहीं अगर यहाँ 3 है तो यहाँ 6 नहीं हो सकता, या यहाँ 6 है तो यहाँ भी 6 होना चाहिए था। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ 2 से मल्टीप्लाई तो यहाँ भी 2 से मल्टीप्लाई करना होगा दोनों में। तो कहीं ना कहीं आपने दूसरे वाले को 6 पर बेचा होगा और दूसरे वाले को आपने यहाँ पर 8 पे खरीदा होगा, और टोटल जो लागत मूल्य बोल रहा है ये 5 प्लस 8 है, जो कि कितना है 13। 13 यूनिट का वैल्यू दिया हुआ है सवाल में 1170, यानी कितना गुणा, 90 गुणा। तो सस्ता वाला जो दाम है वो 5 का है, तो 5 यूनिट का वैल्यू क्या हो जाएगा, 5 मल्टीप्लाइड बाय 90, जो कि हो जाएगा, अ, 450 रुपया। ठीक है, तो इस तरीके से भी आप इसका ए उत्तर निकाल सकते हैं यूजिंग रेशियो अप्रोच। क्लियर है? चलिए अब मैं यहाँ पर इस वीडियो को रोकता हूं। आशा करता हूं आपको हमारा जो वीडियो है ये सेकंड पार्ट, जिसमें मैंने प्रॉफिट एंड लॉस के प्योर क्वेश्चंस लिए हैं, जिसका कॉन्सेप्ट आपको फर्स्ट पार्ट में दिया गया था, उससे रिलेटेड सवाल आपको अच्छे लगे होंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन दबाएं। अब प्रॉफिट एंड लॉस पार्ट 3 में मैं आपको यहाँ पर डिस्काउंट रिलेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं वो बताऊंगा, जो कि डिस्काउंट बचा हुआ है, जिससे हमारा पूरा का पूरा प्रॉफिट एंड लॉस कंप्लीट होगा। चलिए थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही।